All right, good evening everyone. Good evening Suraj Singh Chauhan, Janvi Haryani, Swati Zope, Suraj Singh Chauhan, Janvi Haryani, Sagar, Bhavna Sharma. Good evening to each and everyone. Ding ding ding, NISH10 forever. क्या बात है सागर, क्या बात है। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का आज के session में। हम लोग कर रहे हैं जीएसटी, जीएसटी के अंदर हम लोग कर रहे हैं charge of gst और आज charge of gst का लेक्चर टू है and hopefully charge of gst आज हम लोग पूरा खत्म कर देंगे। जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर नए हैं, ये मेरे बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ये हमारा शेड्यूल है। मैं नवंबर बाईस के स्टूडेंट्स को डायरेक्ट टैक्स पढ़ाने के लिए थर्सडे टू सैटरडे इसी चैनल पर शाम को चार बजे लाइव आता हूं। मई तेईस के स्टूडेंट्स को डायरेक्ट टैक्स पढ़ाने के लिए मैं रोज सुबह सवा दस बजे unacademy प्लस के मंजिल बैच में लाइव आता हूं और नवंबर बाईस और मई तेईस के दोनों के स्टूडेंट्स को कंबाइंड वे में जीएसटी पढ़ाने के लिए मैं रोज रात को यहां पर नौ बजे लाइव आ जाता हूं। ये आप उसका शेड्यूल देख सकते हैं। जो भी यहां पर मैं स्लाइड्स यूज करता हूं उन सबके प्रॉपर पीडीएफ के नोट्स मैं आप लोगों को मंजिल बैच के अंदर प्रोवाइड कर देता हूं। तो अगर आप में से कोई भी पूरा फुल फ्लेजेड डीटी आईडीटी पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग unacademy प्लस का Subscription लेकर मंजिल बैच देख सकते हैं। मंजिल बैच के अंदर मैं गूगल ड्राइव का लिंक प्रोवाइड करता हूं जिसके अंदर पूरा लेक्चर ट्रैकर और बहुत सारी चीजें आप लोगों को वहां पर मिल जाती हैं। ठीक है, तो ट्रैकर, नोट्स वगैरह सब कुछ आप लोगों का वहां पर हो जाता है। डायरेक्ट टैक्स तो हम लोग पढ़ ही रहे हैं वहां पर लगातार। चलिए सर शुरू करते हैं। Subscription कैसे लेना है वो मैं आप लोगों को वीडियो के एंड में बता दूंगा, क्लास के एंड में बताऊंगा। ठीक है, सबसे पहले हम लोगों ने यहां पर कल charge of gst स्टार्ट किया था और सबसे पहले we spoke about taxable event. तो the taxable event in GST is supply. जैसे ही सप्लाई होती है जीएसटी लेवी हो जाता है। उसके बाद फिर हम लोगों ने बात की थी एक्सटेंट ऑफ सीजीएसटी एक्ट के बारे में। तो इसका हमने कहा था कि पूरे के पूरे इंडिया को कवर करता है। इंडिया के अंदर बहुत सारी और भी चीजें आ जाती हैं, ये हम लोगों ने देखा था। कोई भी स्टेट एक्ट होता है तो जिस भी स्टेट का वो एक्ट होता है वो उस पूरी स्टेट को कवर करता है। हम लोगों ने बात की थी कि इंडिया में अट्ठाईस स्टेट्स हैं और आठ यूनियन टेरिटरीज हैं, जिनमें से तीन यूनियन टेरिटरीज के अपने स्टेट लेजिस्लेचर्स हैं। कौन कौन सी? दिल्ली, द, दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू एंड कश्मीर। ठीक है, तो जब भी हम लोग स्टेट बोलते हैं तो स्टेट के अंदर दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू एंड कश्मीर भी इंक्लूडेड हो जाती है, even though they are union territories, only because they have a separate state legislature. उसके बाद फिर हम लोगों ने बात की थी कि जो यूटीजीएसटी एक्ट होता है तो जो पांच यूनियन टेरिटरीज बची हुई हैं उनमें अप्लाई होता है और उसके अलावा कोई भी और अगर छोटी मोटी टेरिटरी होती है तो उसमें भी यूटीजीएसटी अप्लाई हो जाता है। आईजीएसटी एक्ट का पर्पस ही यही है कि वो बता पाए कि किस सप्लाई को इंटर स्टेट बोला जाता है, किस सप्लाई को इंटर स्टेट बोला जाता है, और आईजीएसटी उस पर लगेगा जो कि इंटर स्टेट सप्लाई आपकी होगी। फिर हम लोगों ने बात करनी शुरू की थी सेक्शन नंबर नाइन के बारे में, जो कि levy and collection of GST के बारे में बात करता है। तो मैंने आपको बताया था कि सीजीएसटी एक्ट का this is section number nine और आईजीएसटी एक्ट का this is section number five. Section number nine के अंदर पांच सबसेक्शंस हैं। पहला सबसेक्शन तो बताता है कि दूसरे वाले को दूसरे वाले को ध्यान में रखते हुए हम आपसे ये कह रहे हैं कि जितनी भी इंट्रा स्टेट सप्लाईज होंगी, because we are studying the CGST act, तो सीजीएसटी CGST act is always talking about intra state supplies, ठीक है। तो ये सेक्शन 9 में हम लोग जितनी भी चीजें पढ़ेंगे वो सारी की सारी इंट्रा स्टेट सप्लाई से रिलेटेड है। तो सेक्शन 9 सबसेक्शन 1 कहता है कि इंट्रा स्टेट सप्लाईज जितनी भी होंगी उन पर हम लोग टैक्स लगाएंगे at a rate not exceeding 20%। मतलब सीजीएसटी का मैक्सिमम रेट आपका 20% हो सकता है। इसमें मैंने आप लोगों को यह भी बताया था कि आप लोगों ने सुना होगा कि मैक्सिमम रेट 28% है, आप लोगों ने स्लैब्स सुने होंगे अगर, तो 28% आपका हाईएस्ट रेट आपको पता होगा, बट that 28% is inclusive of CGST as well as SGST. तो उसमें मैंने आपको बताया था कि दो पार्ट्स में आपको डिवाइड करना पड़ेगा, तो फिर 14% सीजीएसटी और 14% एसजीएसटी हो जाएगा। तो सरकार ने अपने लिए लिमिट लगा रखी है 20% की कि हम 20% से ज्यादा जिंदगी में कभी सीजीएसटी लगा ही नहीं सकते हैं, ल-, लेकिन अभी जो मैक्सिमम रेट सीजीएसटी का चल रहा है वो 14% है, तो आगे चलकर बढ़ भी सकता है। उसके बाद हम लोगों ने बात की थी कि alcoholic liquor for human consumption पे कभी भी जीएसटी नहीं लग सकता, क्योंकि उसको सेक्शन 9 सबसेक्शन 1 में ही एक्सक्लूड कर दिया गया है कि alcoholic liquor for human consumption जो दारू होती है पीने वाली उस पर जीएसटी कभी नहीं लगेगा। लेकिन क्या लैब में यूज होने वाली अल्कोहल पर जीएसटी लग जाएगा? तो the answer is yes, right. उसके बाद इसका सबसेक्शन 2 कहते हैं कि पांच ऐसे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं, पांच ऐसे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं जिनमें जीएसटी लग सकता है, अभी नहीं लगता है लेकिन आगे चलकर कभी लग सकता है, और कब लगेगा? जिस भी डेट को हम नोटिफाई करेंगे उस डेट से यहां पर जीएसटी लगना शुरू हो जाएगा। तो 1 में जो अल्कोहलिक लिकर के बारे में बात की थी वो ये था कि अल्कोहलिक लिकर पर तो ये लोग चाहकर भी जीएसटी नहीं लगा सकते, लेकिन ये जो पांच पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं इनमें अभी नहीं लगता है, लेकिन आगे चलकर इनमें कभी भी जीएसटी लग सकता है। <clears throat> फिर जो सबसेक्शन 3 और सबसेक्शन 4 था उसने बात की थी रिवर्स चार्ज के बारे में। तो जो सबसेक्शन 3 था उसने बात की थी कुछ गुड्स और सर्विसेज के बारे में जिनकी सप्लाई पर हमेशा रिवर्स चार्ज लगेगा। जो सबसेक्शन 4 था उसने बात की थी specified categories of goods and services के बारे में, जो कि अगर कोई अनरजिस्टर्ड पर्सन किसी रजिस्टर्ड पर्सन को सप्लाई करता है तो वहां पर फिर रजिस्टर्ड पर्सन को रिवर्स चार्ज में जीएसटी देना पड़ता है। पांचवा पॉइंट यहां पर, अ, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर से रिलेटेड का था। इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर क्या होता है उसके बारे में हम लोगों ने कल बात की नहीं थी। हम लोगों ने कहा एक एक करके एनालिसिस करना शुरू करते हैं। कल नेट भैया भी काफी परेशान कर रहे थे, आज थैंकफुली नेट भैया अच्छे खासे चल रहे हैं। <clears throat> तो हम लोगों ने फटाफट से रिवाइज कर लिया। अच्छा, उसके बाद एनालिसिस ऑफ सेक्शन 9(1 में हम लोगों ने पूरा देख लिया था, फिर 9(2 बी हम लोगों ने देख लिया। उसके बाद 9(3 और 4 में मैंने आप लोगों को रिवर्स चार्ज के बारे में बताया। तो, तो यहाँ रिवर्स चार्ज के लिए जिन गुड्स पर रिवर्स चार्ज नहीं लगता वो तो ये है ही, इन गुड्स पर रिवर्स चार्ज नहीं लगता। उसके बाद सर्विसेज के लिए this is notification 13/2017, ठीक है। तो ये नोटिफिकेशन नंबर आप लोगों को याद रहना चाहिए, नोटिफिकेशन नंबर 13/2017। इस नोटिफिकेशन के अंदर कई सारी सर्विसेज मेंशन है जहां पर अगर कोई अनरजिस्टर्ड पर्सन वो वाली सर्विसेज किसी रजिस्टर्ड पर्सन को सप्लाई करता है तो रजिस्टर्ड पर्सन को रिवर्स चार्ज के अंदर जीएसटी का पेमेंट करना पड़ता है। यहां तक की बात हम लोगों ने कल की थी। और उसके बाद हम लोगों ने जो भी, ए, नोटिफिकेशन नंबर 13/2, अ, 17 है उसके अंदर की एक एक सर्विस को भी हम लोगों ने देखना शुरू किया था और जो पहली सर्विस थी वो थी गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी की। तो हम लोगों ने बात की कि अगर कोई अनरजिस्टर्ड सप्लायर है, कोई अगर अनरजिस्टर्ड सप्लायर है तो उसको अगर गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी वाली सर्विसेज वो प्रोवाइड कर रहा है तो उसके पास दो ऑप्शंस होते हैं, या तो वो पांच परसेंट का जीएसटी पे करे, पांच परसेंट का जीएसटी अगर पे करेगा तो रिवर्स चार्ज से पे होगा और वो उसका किसी भी चीज का इनपुट क्रेडिट नहीं ले पाएगा। लेकिन अगर बारह परसेंट के हिसाब से वो जीएसटी पे करता है तो उसको फॉरवर्ड चार्ज में जीएसटी का पेमेंट करना होगा और इनपुट टैक्स क्रेडिट वो किसी भी चीज का ले सकता है। ये गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी वाली सर्विसेज अगर स्पेसिफाइड पर्संस को, स्पेसिफाइड रेसिपिएंट्स को प्रोवाइड की जाए सिर्फ तभी रिवर्स चार्ज वाला मैकेनिज्म लगता है, अदरवाइज गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी वाली सर्विसेज एग्जेम्प्ट होती हैं। यहां पर मैंने आपको एक चीज और बताई थी कि कभी भी अगर मैं बोलूं कि इस पर रिवर्स चार्ज लगेगा या नहीं लगेगा, कभी भी मैं अगर बोलूं कि इस, इस चीज पर रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा तो उसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि उस चीज पर फॉरवर्ड चार्ज लगेगा। हो सकता है वो चीज एग्जेम्प्ट हो, हो सकता है उस चीज पर फॉरवर्ड चार्ज लगे। तो please do not jump to any conclusions just because I am saying कि इस चीज पर रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा। ठीक है, तो हम लोगों ने गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी के बारे में बात कर ली थी। उसके बाद नेक्स्ट सर्विस जो हम लोगों ने बात की थी वो थी आई थिंक लीगल सर्विसेज के बारे में क्वेश्चंस किए थे। लीगल सर्विसेज कि अगर कोई भी एडवोकेट इंक्लूडिंग सीनियर एडवोकेट या फर्म ऑफ एडवोकेट्स किसी कॉर्पोरेट बिजनेस एंटिटी को सर्विस प्रोवाइड करती है और बिजनेस एंटिटी आपकी टैक्सेबल टेरिटरी में है तो बिजनेस एंटिटी को रिवर्स चार्ज के बेसिस पर वो देना पड़ जाएगा। यहां मैंने आपको एक चीज और बताई थी कि इन, uh, कई बार it's very difficult for you to identify who is a service provider and who is a service recipient. ठीक है, many times it becomes very difficult for you to understand who is a service supplier and who is a service recipient. तो जो पैसा देता है वो सर्विस रिसीव करता है, ठीक है, जो पैसा देता है वो सर्विस रिसीव करता है। लीगल सर्विसेज के बारे में हम लोगों ने बात की थी। उसके बाद आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल के बारे में बात की थी। आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल में यह होता था कि आप कोर्ट में नहीं गए, लेकिन आपने किसी आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल के पास जाकर, जो कि एक पैनल ऑफ एडजुडिकेटर्स होता है, एडजुडिकेटर्स कौन होते हैं? वो लोग होते हैं जो कि डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करने के लिए अपॉइंट किए जाते हैं। तो आपने आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल में जाकर अपना सेटलमेंट करवा लिया। आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल में आप जो कुछ भी सेटलमेंट करोगे वो आपके पास वो कोर्ट ऑफ लॉ में बाइंडिंग होगा। कल कोई ना कोई स्टूडेंट यहां पर पूछा था, आई थिंक वैष्णवी आप ही पूछे थे कि क्या हम ये कह सकते हैं कि arbitral tribunal out of court settlement है? तो आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट का जो कॉमन पार्लेंस में मतलब होता है वो ये होता है कि आपका लॉयर आया, मेरा लॉयर आया, हम दोनों आपस में बैठे, इनफॉर्मल तरीके से बैठे और हम लोगों ने उसको सेटलमेंट किया। पर आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल में अगर आप लोग जा रहे हो तो ये फिर भी एक फॉर्मल सेटअप होता हो जाता है, even though it's not, you are not going to the courts as such, but still this is the formal settlement. ठीक है, चलिए आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल के बाद हम लोगों ने बात की थी entry number four sponsorship services के बारे में। यहां पर मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि जब आईपीएल को अपना टूर्नामेंट करने के लिए पैसा चाहिए होता है तो वो unacademy के पास आती है और unacademy पैसा देती है। अगर unacademy पैसा देती है तो आईपीएल unacademy के पोस्टर्स और बैनर्स अपने स्टेडियम के चारों ओर लगवा देती है, जिससे unacademy के लिए की एडवर्टाइजिंग हो जाती है। तो IPL is the service provider, service supplier and Unacademy is the service recipient. कैसे unacademy सर्विस रेसिपिएंट है? जो पैसा देता है वो सर्विस रिसीव करता है। तो unacademy ने पैसा दिया तो सर्विस रिसीव की।
This was the last entry that we studied yesterday. पिछले आठ मिनट में हम लोगों ने कल की पूरी डेढ़ घंटे की क्लास का अच्छा खासा रिवीजन कर लिया है, राइट? तो अब तक आप लोग फ्लो में आ गए होंगे और अब हम लोग चलते हैं, कोशिश करेंगे कि आज ही कि आज पूरा की पूरा ये charge of gst वाला चैप्टर हम लोगों का खत्म हो जाए, ठीक है? क्योंकि अब आगे सब आसान आसान सी चीजें हैं। देखो एंट्री नंबर फाइव क्या कहती है? <clears throat> एंट्री नंबर फाइव कहती है कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट या कोई भी गवर्नमेंट किसी और इंस्टीट्यूट को, किसी और रजिस्टर्ड पर्सन को अदर देन द गवर्नमेंट, ठीक है, वो अगर कोई भी सर्विस सप्लाई करती है तो recipient is suppose to pay tax to tax on reverse charge, क्योंकि गवर्नमेंट खुद ही अगर सप्लाई कर रही है, गवर्नमेंट ने उससे जीएसटी लिया और अपने ही डिपार्टमेंट में जमा कर दिया, इट सीम्स वेरी ऑड, ठीक है। तो यह है कि गवर्नमेंट अगर आपको सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है और आप रजिस्टर्ड हो और आप बिजनेस एंटिटी हो तो फिर आप रिवर्स चार्ज पर जीएसटी पे करोगे। When any services are supplied by the government to a business entity located in a taxable territory, GST is paid by the business entity under reverse charge. ये हुआ इसका एक मुद्दा छोटा सा। गवर्नमेंट का मतलब क्या है यहां पर? गवर्नमेंट का मतलब है यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन टेरिटरी और लोकल अथॉरिटी। हाउएवर, अब सुनना मेरी बात, यहां पर चार पॉइंट्स हैं। यहां आपके पास चार पॉइंट्स हैं कि कौन कौन सी सर्विसेज अगर गवर्नमेंट आपको प्रोवाइड करती है तो उस पर रिवर्स चार्ज नहीं लगता है। इसका मतलब ये नहीं कि उस पर टैक्स ही नहीं लगता, इसका मतलब ये भी नहीं है कि उस पर फॉरवर्ड चार्ज लगता है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि उस पर टैक्स ही नहीं लगता, इसका मतलब ये भी नहीं है कि उस पर फॉरवर्ड चार्ज लगता है। अभी क्या मतलब है उसका, उसके बारे में तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं। Right now all we are understanding right now is कि रिवर्स चार्ज उस पर लगता है या नहीं लगता है, ठीक है। जीएसटी में जैसा मैं पहले भी कई बार बता चुका हूं, जब हम लोग इनपुट टैक्स क्रेडिट वाले चैप्टर पर पहुंचेंगे तब आपको पूरी की पूरी पिक्चर एकदम क्लियरली दिखाई देने लग जाएगी, ठीक है। पूरी की पूरी पिक्चर आपको एकदम क्लियरली दिखाई देने लग जाएगी, राइट। देखो तो however if the government provides the services of renting of immovable property, reverse charge doesn't apply. लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि फॉरवर्ड चार्ज लगेगा? नहीं, आपको बताता हूं क्यों। मैं आपको यह भी थोड़ा सा हिंट दे देता हूं। रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी हम लोग पढ़ेंगे एग्जेम्पशंस वाले चैप्टर में। Renting of immovable property is exempted from GST. उसी तरह से ये गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी वाली सर्विसेज कल आप लोगों ने देखा था ना, जहां रिवर्स चार्ज लग रहा है वहां रिवर्स चार्ज लग रहा है, otherwise it's exempt from GST, otherwise it's exempt from GST. तो उसी तरह से renting of immovable property is exempt from GST. तो यहां पर अगर हम कह रहे हैं कि रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी पर रिवर्स चार्ज नहीं लग रहा है, तो उसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि उस पर फॉरवर्ड चार्ज लग रहा है, उसका मतलब ये भी बिल्कुल नहीं है कि वो एग्जेम्प्ट है, उसका सिर्फ इतना मतलब है यहां पर कि उस पर रिवर्स चार्ज नहीं लग रहा है, ठीक है। Because there are so many things, eventually जब हम लोग इनपुट टैक्स क्रेडिट पर पहुंचेंगे तो मैं आपकी सारी की सारी लिंकेज कराऊंगा, एक एक सर्विस की मैं लिंकेज कराऊंगा। जैसे एक्शनेबल क्लेम, गुड्स की डेफिनेशन में तो एक्शनेबल क्लेम इंक्लूडेड है, गुड्स की डेफिनेशन में तो एक्शनेबल क्लेम इंक्लूडेड है, ठीक है। तो अगर आप एक्शनेबल क्लेम को प्रोवाइड कर रहे हो, ध्यान से सुनना, बस एक एग्जांपल है। गुड्स की डेफिनेशन क्या कहती है? Any kind of movable property other than money and securities but includes actionable claim, हम लोगों ने पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो गुड्स की डेफिनेशन में एक्शनेबल क्लेम इंक्लूडेड है, राइट। लेकिन आप लोगों को याद होगा जो हम लोगों का शेड्यूल थ्री होता है, शेड्यूल थ्री क्या कहता है? शेड्यूल थ्री प्रिसाइड्स, सॉरी हाँ शेड्यूल थ्री तो है, शेड्यूल थ्री उन एक्टिविटीज को बताते हैं ना, उन ट्रांजैक्शंस को बताते हैं जिनको ना तो गुड्स, सप्लाई ऑफ गुड्स मानेंगे ना ही सप्लाई ऑफ सर्विसेज मानेंगे। और वहीं पर एक्शनेबल क्लेम मेंशन्ड है other than lottery betting and gambling, ठीक है। तो even though supplying of, supply of, क्या था, अरे यार क्या था वो ना, actionable claim, even though supply of actionable claim falls under the definition of supply of goods, ठीक है, because actionable claims are goods, तो when you're supplying actionable claims you're supplying goods. तो कायदे से सेक्शन सेवन वन के हिसाब से तो इस पर जीएसटी लगना चाहिए, लेकिन सेक्शन सेवन टू के अंदर, सेक्शन सेवन टू के अंदर जो शेड्यूल थ्री दिया हुआ है उसने साफ साफ बोल दिया है कि एक्शनेबल क्लेम्स को ना तो हम सप्लाई ऑफ गुड्स मानेंगे ना ही सप्लाई ऑफ सर्विसेज मानेंगे, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें इसी तरह की छोटी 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 लिंक होकर आपके पास इनपुट टैक्स क्रेडिट में आएंगी, लेकिन आपको उसमें मजा तभी आएगा अगर आप साथ साथ जो भी हम लोग पढ़ रहे हैं उसको आप लोग रिवाइज करते चलोगे, ठीक है। तो प्लीज रिवाइज करते रहना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Alright, so however, if the government provides services of renting of immovable property, reverse charge doesn't apply. Renting of immovable property पर reverse charge नहीं लगता है। Next, also if the government provides services by the Department of Posts by way of speed post, मतलब स्पीड पोस्ट वगैरह अगर आप करवाते हो तो आपको जीएसटी देने की कोई जरूरत नहीं है रिवर्स चार्ज पे। Express parcel post, life insurance, agency services provided to a person other than the central government, state government or union territory or local authority, the provisions of reverse charge do not apply. ठीक है, मतलब अगर गवर्नमेंट आपको, अगर गवर्नमेंट आपको पोस्ट वाली कोई सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, लाइफ इंश्योरेंस वाली कोई सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, एजेंसी वाली कोई सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, तीन सर्विसेज के बारे में यहां पर बात हुई है। तीन सर्विसेज के बारे में कौन कौन सी तीन सर्विसेज देखो, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट्स, अब डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट्स के अंदर स्पीड पोस्ट भी आ गया, एक्सप्रेस पार्सल पोस्ट भी आ गया, दूसरी लाइफ इंश्योरेंस और तीसरी एजेंसी। तो अगर सरकार आपको ये तीन सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, आपको ये तीन सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, तो फिर रिवर्स चार्ज लग, तो फिर रिवर्स चार्ज लगेगा, तो फिर रिवर्स चार्ज लगेगा। लेकिन, लेकिन if the government provide services by this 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 to a person, अच्छा सॉरी सॉरी गलत बोल दिया मैंने, तो रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा, तो रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा, ठीक है। Other than central government, state government और यूनियन टेरिटरी और local authority, the provisions of reverse charge do not apply, ठीक है। तो मतलब ऐसा नहीं है ना कि आपने अगर कुछ, आपने स्पीड पोस्ट वगैरह करवाया तो उसके बाद आप ही चले गए जीएसटी लेकर सरकार को जमा करवाने, ठीक है। तो ऐसा इसलिए बिल्कुल नहीं होगा कि अगर आपने स्पीड पोस्ट वगैरह करवाया या आपने लाइफ इंश्योरेंस लिया या आपने एजेंसी सर्विसेज ली तो फिर आपको उस पर जीएसटी पे करने की कोई जरूरत नहीं है, रिवर्स चार्ज उस पर नहीं लगेगा, ठीक है जी, उस पर रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा। फिर से लाग वाग आ गया क्या?
I hope there is no lag. ठीक है, लैग नहीं है ना, कोई बात नहीं वैष्णवी, कोई बात नहीं, नो लैग। चलो जी आगे चलते हैं फिर। Also, if the government provides services in relation to an aircraft or a vessel inside or outside the precincts of a port or an airport, the provisions of reverse charge do not apply. तो गवर्नमेंट अगर आपको एयरक्राफ्ट की सर्विसेज प्रोवाइड करती है या वेसल की सर्विसेज प्रोवाइड करती है, चाहे वो पोर्ट के अंदर हो, एयरपोर्ट के अंदर हो, चाहे बाहर हो। पोर्ट का मतलब जहां पर शिप्स आकर रुकती है, एयरपोर्ट का मतलब जहां पर प्लेन्स आकर रुकते हैं, ठीक है। तो अगर प्लेन की या वेसल की, वेसल का मतलब पानी में तैरने वाला वेसल, ठीक है, कस्टम्स में आप लोग पढ़ोगे ca फाइनल में। तो अगर गवर्नमेंट आपको प्लेन की और वेसल की सर्विसेज प्रोवाइड करती है तब भी जी, तब भी उस पर रिवर्स चार्ज नहीं लगता है। And last one, also if the government provide services of transport of goods और passengers, the provisions of reverse charge do not apply. तो अगर गवर्नमेंट आपको ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स और पैसेंजर्स जैसे रेलवेज वगैरह हो गए, ठीक है, तो यहां पर जो तीन मीडियम्स होते हैं, जो तीन मीडियम्स होते हैं ट्रैवल करने के, कौन कौन से होते हैं? रोड, एयर और वाटर, राइट। तो रोड में transport of goods passengers cover हो गया आपका, रेलवेज वगैरह वाला, रेलवेज का या गवर्नमेंट ट्रक्स या गवर्नमेंट बसेस वाला। तो अगर गवर्नमेंट आपको transport of goods and passengers की सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, उस पर आपको रिवर्स चार्ज देने की कोई जरूरत नहीं है। अगर गवर्नमेंट आपको एयर वो प्लेन्स या वेसल्स की सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है तो उस पर आपको रिवर्स चार्ज देने की कोई जरूरत नहीं है। अगर गवर्नमेंट आपको departments of post, life insurance और एजेंसी, ये तीन सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा। और अगर गवर्नमेंट आपको रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी वाली सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है तो भी रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा। I hope यहां तक की बात आप सब लोगों को समझ में आ रही है, ठीक है। चलिए जी next, five A, entry five A, entry five A कहती है renting of immovable property by government to a registered person. ठीक है, यहां पर रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी को स्पेसिफिकली एक्सक्लूड किया गया था एंट्री नंबर फाइव में। फिर अभी एंट्री नंबर फाइव ए जोड़ी गई। फाइव ए में क्या बोला गया कि when the services of renting of immovable property are provided by the government to a person registered under CGST Act, the registered person is required to pay GST under reverse charge. ठीक है, तो फाइव में उसको एग्जेम्प्ट किया, एंट्री नंबर फाइव में उसको एग्जेम्प्ट किया कि नहीं रिवर्स चार्ज, वो जो रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी है उस पर रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा। फाइव ए में कह दिया नहीं नहीं सुनो, सुनो सुनो, अगर सरकार से आप रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी की सर्विस ले रहे हो और आप एक रजिस्टर्ड पर्सन हो, तब भैया हमें जीएसटी पे करो रिवर्स चार्ज में। ठीक है, तो एंट्री फाइव ए में इसको साफ साफ बोल दिया गया है कि when the services of renting of immovable property are provided by the government to a person registered under the CGST Act, the registered person is required to pay GST under reverse charge. ठीक है, अब आइए क्वेश्चन देखते हैं। State with reason, person liable to pay GST in the following case. Assume recipient is located in the taxable territory, rental income received by Tamil Nadu state government. Rental income किसको मिली है? तमिलनाडु को मिली है, तमिलनाडु स्टेट गवर्नमेंट को रेंटल इनकम मिली है। तमिलनाडु स्टेट गवर्नमेंट को रेंटल इनकम आई है, रेंटल इनकम आई है from renting an immovable property to Manappa private limited. तो Manappa private limited, Manappa private limited से रेंटल, अ, इनकम आई है। तो मनप्पा प्राइवेट लिमिटेड कौन होगा, सर्विस सप्लायर या service recipient? Manappa private limited will be the service supplier और द सर्विस रेसिपिएंट। मैंने क्या बोला था, जो पैसा देता है वो सर्विस रेसिपिएंट होता है। तो यहां मनप्पा प्राइवेट लिमिटेड पैसा दे रहा है, <coughs> सॉरी, तभी तो यहां तमिलनाडु स्टेट गवर्नमेंट के पास पैसा आ रहा है, तो मनप्पा प्राइवेट लिमिटेड हो गया रेसिपिएंट। और अभी अभी हम लोगों ने एंट्री फाइव ए में पढ़ा कि जब भी स्टेट गवर्नमेंट या कोई भी गवर्नमेंट किसी रजिस्टर्ड पर्सन को रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी की सर्विसेज प्रोवाइड करती है, तो क्या इस रजिस्टर्ड, अ, अ, रेसिपिएंट को रिवर्स चार्ज में टैक्स देना पड़ता है? यस। ये, ये जो डायग्राम मैंने बनाया सिर्फ ये समझाने के लिए कि रेसिपिएंट कौन है। आइए देखते हैं। As per entry 5A of notification number 13 by 2017, in case of services supplied by the central government, state government, union territory or local authority by way of renting of immovable property to a person registered under the CGST Act 2017, the recipient registered under the CGST Act 2017 will be liable to pay GST. Hence, Manappa Private Limited will be liable to pay GST under reverse charge mechanism. ठीक, अब आ जाओ नेक्स्ट एंट्री 5B। एंट्री 5B क्या कहती है? ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट्स और फ्लोर स्पेस इंडेक्स। ठीक है, तो देखो सपोज मेरे पास लैंड है, सपोज मेरे पास जमीन है, सपोज मेरे पास जमीन है, ठीक है, मेरे पास ज्योति आई, ज्योति एक बिल्डर है, ज्योति एक बिल्डर है, ठीक है, ज्योति आई मेरे पास, कहती है भैया अपनी जमीन दे दो, रियल एस्टेट प्रोजेक्ट डेवलप करूंगी, कंस्ट्रक्ट करूंगी मैं, ठीक है, मैं बिल्डर हूं, ठीक है, मेरा काम क्या है, बिल्डिंग का काम है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने इसको ज्योति को अपनी लैंड यूज करने की परमिशन दे दी, मैंने ज्योति को अपनी लैंड यूज करने की परमिशन दे दी और इसके बदले में ज्योति मुझे कंसिडरेशन क्या देगी, जो भी ये रियल एस्टेट प्रोजेक्ट बनाएगी, ज्योति जो भी रियल एस्टेट प्रोजेक्ट बनाएगी उस प्रोजेक्ट का थोड़ा सा पोर्शन मुझे दे देगी और चाहे तो कुछ और एक्स्ट्रा कैश में देना चाहे तो दे, नहीं देना चाहे तो नहीं दे, वो मेरे और ज्योति के बीच के अग्रीमेंट में डिसाइड होगा। ठीक है, I repeat, I have a land, तो I am the land owner, I am the land owner, I gave possession of my land to Jyoti who is a builder, और यहां पर ज्योति को बोला जाता है प्रोमोटर, यहां पर ज्योति को बोला जाएगा प्रोमोटर। ठीक है, तो मैंने क्या किया, डेवलपमेंट राइट्स, मैंने डेवलपमेंट राइट्स ज्योति को ट्रांसफर किए। I am the land owner, मैंने डेवलपमेंट राइट्स ज्योति को ट्रांसफर किए।
ज्योति ने इस पर मकान बनाया और ज्योति ने जब इस पर मकान बनाया तो फिर क्या हुआ, उस मकान का थोड़ा सा, सपोज ज्योति ने यहां पर आठ फ्लोर्स बनाए, उसमें से कह दिया ऊपर के दो फ्लोर्स भैया आपके, तो ये आपका कंसिडरेशन हो गया, ठीक है। तो इसी प्रोजेक्ट का एक शेयर ज्योति ने मेरे को दे दिया और अगर हमारे बीच में कोई अग्रीमेंट है तो ज्योति मेरे को अलग से कुछ कैश में कंसिडरेशन दे सकती है। पैसा कौन दे रहा है, कंसिडरेशन कौन दे रहा है, ज्योति दे रही है। जो पैसा देता है वो रिसीवर होता है। तो ज्योति कौन है, रेसिपिएंट है, ज्योति रेसिपिएंट है। तो ऐसे केस में जीएसटी कौन पे करेगी, जीएसटी ज्योति पे करेगी अंडर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, ठीक है। Now what do you mean by this floor space index? Floor space index का क्या मतलब होता है? तो सपोज मेरी लैंड है, मेरी लैंड पर, मेरी लैंड पर जितनी भी बिल्डिंग्स बनेंगी, जितनी भी एक बिल्डिंग बनेगी उसमें जितनी भी फ्लोर्स बनेंगी, उन सब का जो फ्लोर्स का टोटल एरिया होगा, जितनी भी फ्लोर्स बनी, सपोज एट फ्लोर्स बनी, उन एट फ्लोर्स का पूरा का पूरा एरिया टोटल करो डिवाइडेड बाय लैंड का area, that is floor space index. ये सिर्फ आपको समझाने के लिए बता रहा हूं, अदरवाइज ये आपके किसी काम की चीज है नहीं, ठीक है। आपको बस इतना समझना है, डेवलपमेंट राइट्स या फ्लोर स्पेस इंडेक्स को अगर दिया गया, यूज करने के लिए दिया गया और आपको कंसिडरेशन मिली, तो आपको सर्विस, आप सब सर्विस सप्लायर हो और जो बिल्डर है जिसको हम लोग प्रमोटर बोल रहे हैं वो सर्विस रेसिपिएंट है क्योंकि वो कंसिडरेशन दे रही है, तो रिवर्स चार्ज में जीएसटी ये पे करेगी, ठीक है। मैं फ्लोर स्पेस इंडेक्स एक बार फिर से बता रहा हूं। सपोज ये मेरी जमीन है, ठीक है, इस जमीन पर आपने आठ मंजिला एक बिल्डिंग खड़ी कर दी। अब इन आठ फ्लोर्स का टोटल एरिया देखेंगे डिवाइडेड बाय जो भी सिर्फ लैंड का एरिया है, that is known as floor space index. तो अगर मैं ज्योति को परमिशन दे रहा हूं कि ठीक है आप फ्लोर स्पेस इंडेक्स भी यूज कर लो और आप ये लैंड भी यूज कर लो, ठीक है, तो फिर ये इस वाले सर्विस में कवर हो जाता है। This is entry five B of notification thirteen by twenty seventeen. It is the common practice for landowners to give their lands to builders called promoters to develop a real estate project. In consideration, the landowner receives a share in the developed property, which may or may not be accompanied by some other cash consideration as well. ये दोनों पॉइंट्स मैं आपको समझा चुका हूं। Here, the land developer technically transfers the development rights to a builder called the promoter to use the floor space index for developing the real estate project. ठीक है? The floor space index means the total area covered by all the floors of the buildings divided by the total area of the plot on which these buildings are constructed. When any person supplies the services by way of transfer of development rights or floor space index, including additional FSI, for construction of a project by a promoter, the promoter is required to pay GST under reverse charge. ठीक है, तो प्लीज इस चीज को याद रखना। हो सकता है अभी फिर भी थोड़ा सा आसान लग रहा हो, आगे चलकर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होगा या कभी भी लग सकता है कि सर्विस सप्लायर कौन है और सर्विस रिसीवर कौन है, सर्विस रेसिपिएंट कौन है। तो जो पैसा देता है वो सर्विस रिसीव करता है। तो रिवर्स चार्ज में बस इतना देखो कि पैसा कौन दे रहा है, जो पैसा देगा वो सर्विस रिसीव कर रहा है और वो रिवर्स चार्ज में जीएसटी पे करेगा। I hope यहां वाली बात भी ये भी आपको क्लियर है। Next entry five C, entry five C long term lease of land. Long term lease of land मतलब अगर मैं तीस साल के लिए अपनी जमीन को आपको लीज दे देता हूं, ठीक है, अगर मैं आपको 30 साल की लीज पर, लॉन्ग टर्म का मतलब 30 इयर्स, अगर मैं आपको 30 इयर्स के लिए अपनी जमीन लीज पर दे देता हूं, लीज और रेंटल का मतलब हम लोग समझ चुके थे बहुत पहले ही, आई थिंक सप्लाई की पहली दूसरी क्लास में हम लोगों ने लीज का और रेंटल का मतलब समझा था, पहली क्लास में ही मेरे ख्याल से समझा था, क्योंकि sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease, disposal, तो rental, licence, rental, lease, disposal, तो रेंटल और लीज का मतलब हम लोगों ने सप्लाई की पहली क्लास में समझ लिया था। ठीक है, तो अगर मैं आपको लॉन्ग टर्म के लिए अपनी लैंड लीज पर देता हूं तो आप मुझे उसका कंसिडरेशन दोगे, आप कंसिडरेशन दोगे तो आप कौन हुए, रिसीवर हुए, तो रिवर्स चार्ज में आपको सर्विस टैक्स पे करना, सॉरी ये जीएसटी पे करना पड़ेगा। ठीक, तो when any person provides long term lease of land 30 years or more for construction of a project by a promoter, promoter मतलब वही builder, and receives consideration in the form of upfront amount, upfront amount तुरंत की तुरंत आपको पैसा देना है, ठीक है, called as premium, salami, cost price, development charges और by any other name, किसी भी नाम से आप दो, अगर अपफ्रंट, अ, पैसा आपने दिया हुआ है, which may or may not be accompanied by a periodic rent, और चाहो तो आप अगले 30 साल के लिए मेरे को पीरियोडिक रेंट भी देते रहो, हर साल रेंट भी देते रहो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, then the promoter is required to pay GST under reverse charge. एकदम सिंपल सी एंट्री, एंट्री नंबर 5 सी डन। अब आइए एंट्री नंबर 6 के बारे में बात करते हैं, डायरेक्टर ऑफ अ कंपनी। ठीक है, तो कंपनी के जो डायरेक्टर्स होते हैं, जब वो डायरेक्टरशिप सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं कंपनी को, then company is suppose to pay the GST under reverse charge. एकदम कॉमन सेंस है। ठीक है, director could be registered under GST, could not be registered under GST, लेकिन अगर डायरेक्टर कंपनी को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, कैसी डायरेक्टरशिप सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, तो जीएसटी कंपनी पे कर देगी, ज्यादा आसान रहेगा। ठीक, तो when the director of a company or a body corporate supplies services to such company or body corporate located in the taxable territory, GST is paid by this company or body corporate under reverse charge. Simple, एकदम सिंपल केस है ये। फिर आगे चलो, इंश्योरेंस एजेंट। इंश्योरेंस एजेंट क्या होता है, समझना बात, ठीक है। एक है एलआईसी, ठीक है, ये इंश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड करती है, ये इंश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड करती है, लेकिन क्या कभी एलआईसी खुद आपके घर चलकर आएगी? नहीं। एलआईसी क्या भेजेगी? एलआईसी एक बंदा भेजेगी, एलआईसी एक बंदा भेजेगी। इस बंदे को इंश्योरेंस एजेंट कहा जाता है। ये इंश्योरेंस एजेंट आपके पास आएगा, ये हो आप, आपका पेट निकला हुआ है, ये बंदा आपके पास आएगा, ये हो आप, आपका पेट निकला हुआ है, ये बंदा आपसे कहेगा भाई साहब अपनी हेल्थ का ख्याल रखें, इंश्योरेंस ले लें। आप ये तो सोचिए आपके जाने के बाद आपके परिवार वालों का क्या होगा। ठीक, अब अगर ये बंदा इंश्योरेंस लेता है, अगर ये बंदा इंश्योरेंस लेता है तो ये प्रीमियम किसको पे करेगा? ये प्रीमियम एलआईसी को पे करेगा, ये प्रीमियम एलआईसी को पे करेगा। हम वहां तक जा ही नहीं रहे। ये बंदा एलआईसी का इंश्योर्ड कैसे बना? इस बंदे की वजह से बना।
ठीक है, ये जो तोंद वाला बंदा है इसने अपना इंश्योरेंस क्यों करवाया? इस बंदे की वजह से करवाया, इंश्योरेंस एजेंट की वजह से करवाया। और इस काम के लिए, इस काम के लिए एलआईसी इंश्योरेंस एजेंट को कुछ कमीशन देगी कि हाँ भाई आपने जो है, आपने जो है, आप इंश्योरेंस एजेंट है, आपने इस बंदे का इंश्योरेंस करवा दिया, देखिए अब इस बंदे से हमें कमाई आती रहेगी। तो इस सर्विस के लिए एलआईसी ने इंश्योरेंस एजेंट को कमीशन पे किया। सर्विस सप्लायर कौन हुआ, सर्विस रेसिपिएंट कौन हुआ? सर्विस सप्लायर कौन हुआ, सर्विस रेसिपिएंट कौन हुआ? यहां पर मैंने क्या बोला, एलआईसी सप्लाईज इंश्योरेंस सर्विसेज। लेकिन अगर आप इन दोनों के बीच का ट्रांजैक्शन देखो, अगर आप सिर्फ इन दोनों के बीच का ट्रांजैक्शन देखो तो don't you think this insurance agent is supplying the services of procuring insurance to LIC? ये इंश्योरेंस एजेंट जो है ये एलआईसी को सर्विस सप्लाई कर रहा है ना, और उसी के केस में तो एलआईसी इसको कमीशन पे कर रहा है। जो पैसा देता है वो रेसिपिएंट, जो पैसा देता है वो रेसिपिएंट। मैंने इसीलिए कहा था आगे चलकर कंफ्यूजन हो सकता है, क्योंकि किसी को लगे सर इंश्योरेंस कंपनी तो खुद इंश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड करती है तो वो क्यों रिवर्स चार्ज में करेगी, क्या होगा कैसे होगा, मतलब I hope आपको समझ में आ रहा है। ठीक है, तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर एलआईसी को ये बंदा सर्विस सप्लाई कर रहा है, इंश्योरेंस एजेंट कैसे सर्विस सप्लाई कर रहा है, जगह जगह जा रहा है, बंदों को पकड़ पकड़ के ला रहे हैं कि लो इंश्योरेंस लो, इंश्योरेंस लो, और इससे खुश होकर एलआईसी जो है इस बंदे को कमीशन पे कर रही है। तो आप सिर्फ insurance service, insurance services provider company insurer और इंश्योरेंस एजेंट के बीच का अगर आप रिलेशन देखो तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ यहां पर कंसिडरेशन कौन दे रहा है, एलआईसी दे रहा है। तो यहां पर रेसिपिएंट कौन हुआ, एलआईसी हुआ। तो भले ही insurance agent is the service provider, लेकिन जीएसटी रिवर्स चार्ज में एलआईसी को पे करना पड़ेगा। ठीक है, जीएसटी रिवर्स चार्ज में एलआईसी को पे करना पड़ेगा। आओ देखो, an insurance agent procures insurance business for the insurer. ठीक है, when an insurance agent supplies services to any person carrying on insurance business located in the taxable territory, GST is paid by such person under reverse charge. एक चीज में आप लोगों के दिमाग में शायद डाउट आ रहा हो कि सर अभी थोड़ी देर पहले जब हम एंट्री 5 पढ़ रहे थे, थोड़ी देर पहले जब हम लोग एंट्री 5 पढ़ रहे थे तो उसमें क्या था कि गवर्नमेंट, उसमें क्या था कि गवर्नमेंट अगर किसी को सर्विसेज सप्लाई करती है तो वो सामने वाले बंदे को रिवर्स चार्ज में टैक्स पे करना पड़ता है। ठीक है, गवर्नमेंट अगर किसी बंदे को सर्विसेज सप्लाई करती है तो सामने वाले बंदे को रिवर्स चार्ज में टैक्स पे करना पड़ता है। ये हमने अभी एंट्री 5 में देखा। एंट्री 5 के 4 एक्सेप्शंस थे और उनमें से एक एक्सेप्शन ये था कि अगर गवर्नमेंट, अगर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट्स, Insurance agency, department of post के बाद इंश्योरेंस वाली सर्विसेज भी तो आ गया। तो अगर गवर्नमेंट इंश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है तो क्या आपको, तो क्या आपको रिवर्स चार्ज में जीएसटी पे करना है? तो the answer is no. Entry number 5 के एक्सेप्शन में लिखा हुआ है, पर यहां आप कह रहे हो कि करना है। सुनो मेरी बात, अब, अब मेरी बात जरा बहुत ध्यान से सुनना। What is entry 5? Entry 5 है कि एलआईसी और ये बंदा तोंद वाला, ये तोंद वाला बंदा, एलआईसी जो है इस तोंद वाले बंदे को सर्विस प्रोवाइड कर रही है, इंश्योरेंस सर्विस प्रोवाइड कर रही है। एलआईसी एक गवर्नमेंट कंपनी है, ठीक है, एलआईसी एक गवर्नमेंट कंपनी हो गई। वैसे अगर गवर्नमेंट कंपनी नहीं भी हुई तो हाँ ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट यही प्रोवाइड कर रही है। तो एलआईसी अगर इस बंदे को इंश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है तो ये बंदा उसके लिए कंसिडरेशन दे रहा है in the form of premium. तो बोला गया है कि इस बंदे को रिवर्स चार्ज में, इस बंदे को रिवर्स चार्ज में जीएसटी पे करने की कोई जरूरत नहीं है। This is entry 5। What is entry 7? What is entry 7? Entry 7 is LIC, insurance agent and this तोंद वाला बंदा। और एंट्री 7 में हम सिर्फ इन दोनों के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, हम ये तोंद वाले बंदे के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। तो यहां पर क्या है, यहां पर एलआईसी सर्विस सप्लाई थोड़ी कर रही है, यहां तो एलआईसी सर्विस रिसीव कर रही है। यहां LIC is receiving the service from the insurance agent. यहां LIC was supplying the services to the person जिसको इंश्योरेंस चाहिए, and this person was paying LIC. तो this was a service recipient. यहां पर इस केस में अगर देखो तो LIC is a service recipient. I hope entry 5 और एंट्री 7 में जो इंश्योरेंस वाली एक चीज थी उनके बीच का डिफरेंस आप लोगों को क्लियरली समझ में आ चुका है, ठीक है। वहां इंश्योरेंस सर्विसेज की बात थी, यहां इंश्योरेंस एजेंट के सर्विसेज की बात हो रही है। चलो नेक्स्ट, रिकवरी एजेंट। कई बार आप लोगों ने देखा होगा, मूवीज वगैरह में देखा होगा कि लोग जो है बैंक से लोन लेते हैं, उसके बाद चुका नहीं पाते हैं। लोग बैंक वगैरह से लोन लेते हैं और लोन चुका नहीं पाते, तो बैंक जो है अपने बंदे को भेजता है, बैंक जो है अपने बंदे को भेजता है कि सुनो जल्दी से बैंक का लोन लो, जल्दी से बैंक का लोन दो वापस, ड्यू डेट से एक्सीड कर रहे हो, बैंक का लोन कब चुकाओगे, बैंक का लोन कब चुकाओगे, बैंक का लोन कब चुकाओगे, ठीक है। तो बैंक वाले यूजुअली एक बंदे को भेजते हैं उन लोगों के पास जिन्होंने बैंक से लोन लिया हुआ होता है लेकिन रीपे टाइमली नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे बंदे रिकवरी एजेंट्स कहलाते हैं। ये बैंक कविन ने बनाया था, ये बैंक तो बिना खिड़की वाला बैंक कविन ने बनाया था, ठीक है। ये तोंद वाला बंदा।
ये तोंद वाला बंदा, इसने लोन लिया था, बैंक को इससे लोन वापस लेना है, दे ही नहीं पा रहा बेचारा। तो बैंक ने बीच में एक बंदे को कहा कि सुनो तुम जाओ इसके पास और इससे बात करो, ये लोन दे, वापस दे, ठीक है। तो नाउ दिस बंदा is the recovery agent, this बंदा इज द रिकवरी एजेंट। ये रिकवरी एजेंट किसको सर्विस सप्लाई कर रहा है? बैंक को, और बैंक ये रिकवरी एजेंट को कुछ कंसिडरेशन देगा, ठीक है। तो बैंक कौन हुआ? सर्विस रेसिपिएंट। तो अगर आप सिर्फ इन दोनों के बीच का ट्रांजैक्शन देखो तो जीएसटी किसको पे करना पड़ेगा? जीएसटी इस बैंक को पे करना पड़ेगा under reverse charge. A recovery agent pursues customers and businesses that owe payments to banks. When a recovery agent supplies services to a banking company or a financial institution or a non-banking financial company located in the taxable territory, GST is paid by such banking company or financial institution or non-banking financial company under reverse charge mechanism. ठीक है जी, राइट। चलिए आगे, म्यूजिक कंपोजर, फोटोग्राफर, आर्टिस्ट। मैंने क्या किया, मैंने एक गाना बनाया, मैंने एक गाना बनाया, वाकई गाना है, पहली बार आप लोगों के सामने पब्लिक कर रहा हूं, कई साल पहले बनाया था। इन ही तन्हाइयों में मैं रोता रहता हूं, जाने जाना बता के अब क्या मैं करूं, ठीक है, this what I compose originally, ठीक है। ये कहीं किसी मूवी में नहीं मिलेगा, आप गूगल करोगे कहीं आपको मिल ही नहीं सकता, because I compose this, I wrote the lyrics and I compose this song, ठीक है। आगे भी चार पांच लाइन है लेकिन उनमें जाने की कोई जरूरत नहीं है। सपोज अब मैंने ये गाना बनाया, ठीक है, मैंने गाना रिकॉर्ड किया और रिकॉर्ड करके मैंने टी सीरीज वालों को दे दिया। मैंने ये गाना बनाया, रिकॉर्ड किया, रिकॉर्ड करने के बाद मैंने टी सीरीज वालों को दे दिया। अब टी सीरीज वाले इस वाले गाने को बेच बेच कर अलग अलग जगह बेच भेज कर पैसे कमाएंगे, राइट। तो इसके लिए मैंने ही तो टी सीरीज वालों को यूज करने का अधिकार दिया ना, गाना मेरा है, गाना मेरा है, तो मैंने गाना बनाया और मैंने टी सीरीज वालों को दे दिया कि आप बेच लो, आप बेच के पैसा कमाओ, लेकिन उसके बदले में आप मुझे रॉयल्टी दो, उसके बदले में जो भी पैसा आप कमाओगे तो मेरा भी कुछ हिस्सा आना चाहिए। तो who is supplying, who is paying, सुनना अब, निष्ठेन, निष्ठेन, ठीक है, और ये टी सीरीज, टी सीरीज, मैंने गाना बनाया, मैंने टी सीरीज को अधिकार दिया कि आप इसको बेचो, आप इसको बेचो और पैसा कमाओ, लेकिन जो भी पैसा कमाओगे उसमें से मेरे को कुछ हिस्सा दे देना। तो टी सीरीज मुझे कंसिडरेशन दे रहा है, टी सीरीज मुझे कंसिडरेशन दे रहा है, ठीक है। तो अभी टी सीरीज कौन हो गया, जो पैसा देता है वो रेसिपिएंट, जो पैसा देता है वो रेसिपिएंट। तो इस केस में टैक्स कौन पे करेगा? जीएसटी पे करेगा, T series under reverse charge mechanism. ठीक है, मजा आ गया, बोलो निश्चय निश्चय, वेरी नाइस। ठीक, तो बस यही चीज है। तो music composers, photographers, artists create some original dramatic, musical और artistic work and then they permit the music companies, producers etcetera to use their creation for which they receive some consideration. In such a case GST is to be paid by the music companies, producers etcetera under reverse charge. एकदम सब कॉमन सेंस से चल रहा है, रटने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, आइए, the music company, producers etcetera must be located in the taxable territory. Next, author. मैंने टैक्स की एक किताब लिख दी, मैंने टैक्स की एक किताब लिख दी और मैंने शुचिता प्रकाशन से कहा जाओ बेचो, इतनी बढ़िया शानदार किताब लिखी है, तुम बहुत पैसा कमाओगे। तो अब मैं निष्ठेन, मैंने क्या किया, शुचिता प्रकाशन, मैंने शुचिता प्रकाशन को किताब दे दी, शुचिता प्रकाशन ने इसको छापा, बेचना शुरू किया और इससे पैसे कमाए। मेरा कंटेंट यूज करके शुचिता प्रकाशन ने पैसे कमाए, तो शुचिता प्रकाशन ने इसके लिए मेरे को कुछ कंसिडरेशन दिया। पैसा दे कौन रहा है? शुचिता प्रकाशन। तो रेसिपिएंट कौन हुआ? रेसिपिएंट हुआ शुचिता प्रकाशन। जीएसटी कौन पे करेगा? Shuchita Prakashan under reverse charge. An author writes a book and then permits a publisher to use his content for a consideration. In such a case, GST is paid by the publisher. Such publisher must be located in the taxable territory. ठीक है, अब इसमें आगे देखिए। However, reverse charge won't be applicable in the following cases. <clears throat> दो केसेस ऐसे हैं जहां रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा। कौन कौन से दो केसेस हैं? पहला केस, मैं अपने आप, मैं ऑथर हूं, ठीक है, मैं अपने आप को सीजीएसटी एक्ट के अंदर रजिस्टर करवा लूं, मैं अपने आप को सीजीएसटी एक्ट के अंदर रजिस्ट्रेशन करवा लूं, मैं बोल दूं पब्लिशर से कि मैं रजिस्टर्ड हूं, मैं ही पे करूंगा अंडर फॉरवर्ड चार्ज, मैं ही पे करूंगा अंडर फॉरवर्ड चार्ज। और तीसरा, जिस दिन मैंने ये डिक्लेरेशन फाइल किया, मैं ये भी फाइल करूंगा कि एक साल तक मैं ये ऑप्शन विथड्रॉ नहीं करूंगा, मतलब for the next one year I will only be paying GST under forward charge. ये तो हो गया पहला। दूसरा, मैं एक इनवॉइस में एक डिक्लेरेशन दे दूं पब्लिशर को, मैं इनवॉइस के अंदर जो भी मैं इनवॉइस रेज करूंगा ना, मैंने पब्लिशर को दिया, अब पब्लिशर मुझे पैसा देगा, पब्लिशर मुझे पैसा क्यों देगा? पहले मैं उसको बिल दूंगा ना, उसी बिल को इनवॉइस बोलते हैं। तो मैं उस इनवॉइस में ये डिक्लेयर करके रख दूं कि मैं ही फॉरवर्ड चार्ज में पे करूंगा। ठीक, तो देखो, However, reverse charge won't be applicable in the following cases. Number one, if the author has taken registration under CGST Act 2017 and number one, filed a declaration that he exercises the option to pay central tax in accordance with the section 9(1 on such services under forward charge, and to comply with all the provisions of the Act, and that he shall not withdraw the said option within a period of 1 year from the date of exercising such option. जिस दिन ऑप्शन एक्सरसाइज किया उसके एक साल तक मैं इस ऑप्शन को विथड्रॉ नहीं करूंगा। ठीक है, तो ये तो हो गया पहला। If the author has taken a registration and has done these three things, कौन कौन सी थ्री थिंग्स? पहले मैंने एक डिक्लेरेशन फाइल किया, क्या डिक्लेरेशन? कि मैं फॉरवर्ड चार्ज में पे करूंगा। दूसरा, मैं, मैंने ये डिक्लेरेशन फाइल किया कि मैं कंप्लाई करूंगा सारे प्रोविजन से, और तीसरा मैंने डिक्लेरेशन फाइल किया कि मैं इस ऑप्शन को विथड्रॉ नहीं करूंगा within a period of 1 year. ये तो हो गया पहला। दूसरा, if the author makes a declaration on the invoice issued by him to the publisher regarding payment of tax on forward charge, ठीक है, तो इन दो केसेस में रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा, right. Therefore, supply of services by an author by way of transfer or permitting the use or enjoyment of a copyright covered under section 13(1A of the Copyright Act 1957. ये जो 13(1A of the Copyright Act 1957 मैं आपको ऐसे बता देता हूं, 13(1 के अंदर तीन चीजें आती हैं, A, B, C। आप लोगों के सिलेबस में है नहीं, ठीक है। उनमें से A जो है वो यही ऑथर वाला है, और बी और सी भी ऐसे ही कुछ है, म्यूजिक से रिलेटेड है, कुछ कुछ म्यूजिक से रिलेटेड है और कुछ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से रिलेटेड है। इसके बारे में हम लोग एग्जेम्पशंस वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। जो एग्जेम्पशंस वाला चैप्टर है वहां पर हम लोग पढ़ेंगे। मोस्ट प्रोबेबली होपफुली हम लोग एग्जेम्पशंस वाला चैप्टर मंडे से स्टार्ट करेंगे, अगर आज ये वाला चैप्टर हो जाता है तो। अगर आज ये charge of gst खत्म हो जाता है, जो कि मुझे लग रहा है हो जाएगा, because we have already reached entry 9A और कुछ 14-15 ही एंट्रीज हैं और हम बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं, तो आज ये charge of gst खत्म हो जाएगा and from Monday will be starting with exemptions. अरे क्या दिमाग खुलेगा, मजा ही आ जाएगा। ठीक, आओ देखो क्वेश्चन जनवरी 2021 में सिमिलर क्वेश्चन आया था, 5 नंबर का। आइए देखते हैं। Mister Vicky Frankin, an unregistered famous author, unregistered famous author received 3 crore rupees of consideration from Shiv Bhavan Publications located in Indore. ठीक है, तो ऑथर को पैसा मिला कहां से? शिव भवन पब्लिकेशंस थे। तो पैसा दिया किसने? शिव भवन पब्लिकेशंस ने पैसा दिया। रेसिपिएंट कौन हुआ? शिव भवन पब्लिकेशंस रेसिपिएंट हो गया। In Indore for supply of services by way of temporary transfer of a copyright covered under section 13(1A of the Copyright Act. तो ये 13(1A जब भी आए ना तो समझ लेना ऑथरशिप के बारे में बात हो रही है। Relating to original literary works of his new book. He finished his work and made available the book to the publisher, but has not yet raised the invoice. इसने बुक कंप्लीट की, पब्लिशर को दे दी, लेकिन अभी तक इनवॉइस रेज नहीं की। Mister Vicky Frankin is of the view that SBP is liable to pay tax under reverse charge on services provided by him. बिल्कुल सही है, मिकी, मिस्टर विकी फ्रैंकिन का व्यू एकदम सही है, ठीक है, कि मैंने सर्विसेज प्रोवाइड किए हैं एसबीपी को और एसबीपी को रिवर्स चार्ज के अंदर देना पड़ेगा। एसबीपी शिव भवन पब्लिकेशंस, ठीक है। SBP does not concur with his view. SBP कह रहा है ऐसे थोड़ी होता है, and is not ready to deposit the tax under any circumstances. मतलब ये जिद पर अड़ गया, ये जिद पर अड़ गया एसबीपी कि ऐसा नहीं होता है, ठीक है, तुम ऑथर होगे होगे कहीं के भी ऑथर, हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हमें इतना पता है कि सप्लायर ऑफ सर्विस जो होता है उसी को जीएसटी पे करना होता है। I am the recipient, I am not going to deposit the tax under reverse charge. ये एसबीपी एकदम अड़ गया, he is not ready to deposit the tax under any circumstances. अब देखो, examine whether the view of Mister Vicky Frankin is correct. Of course ये करंट नहीं होगा, करेक्ट होगा, ठीक है। मिस्टर विकी फ्रैंकिन का जो व्यू है वो एब्सोल्युटली करेक्ट है। Further, if the view of Mr. Vicky Frankin is correct, what is the recourse available with Mr. Vicky Frankin to comply with the requirements of GST law as SBP has completely refused to deposit the tax? ठीक है, तो पूरे क्वेश्चन में आपसे क्या बोला गया है कि विकी फ्रैंकिन ने किताब खत्म की, उस किताब के राइट्स उसने पब्लिशर को दिए टेम्परेरीली यूज करने के लिए, पब्लिशर को उसने अभी तक इनवॉइस रेज नहीं की है, ठीक। अब उसको लग रहा है कि पब्लिशर रिवर्स चार्ज के अंदर जीएसटी पे करेगा, जो कि ठीक है। पब्लिशर अड़ गया, मैं नहीं पे करूंगा। अब आपसे दो सवाल पूछे जा रहे हैं। पहला सवाल, क्या मिस्टर विकी फ्रैंकिन का कंटेंशन करेक्ट है? तो यस करेक्ट है। दूसरा, अगर करेक्ट है तो अब बताओ विकी फ्रैंकिन करे क्या, क्योंकि एसबी में एसबीपी ने तो मना कर दिया कि मैं तो किसी भी हालत में टैक्स नहीं पे करने वाला हूं। तो अब मिस्टर विकी फ्रैंकिन क्या करेगा? वही चीज है जो अभी हम लोगों ने बात की थी, अपने आप को रजिस्टर करवाएगा, डिक्लेरेशन फाइल करेगा, कंप्लायंस करेगा, सब कुछ करेगा बेचारा, और क्या करेगा। तो देखो, yes, the view of Mister Vicky Frankin is correct. GST is payable under reverse charge in case of supply of services by an author by way of transfer, permitting the use or enjoyment of a copyright covered under section 13(1A of the Copyright Act 1957 relating to original literary work to a publisher located in the taxable territory in terms of reverse charge notification number 13 oblique 2017. Therefore, in the given case, person liable to pay tax is the publisher, that is SBP. However, since SBP has completely refused to deposit the tax on the given transaction, Mr. Vicky Franken has an option to pay the tax and a forward charge on the same. For the purpose, he needs to fulfill the following conditions. Since he is unregistered, he first has to take registration under the CGST Act 2017. He needs to file a declaration in the prescribed form that he exercises the option to pay CGST on the said service and a forward charge in accordance with section 91 of the CGST Act, and to comply with all the provisions as the supply to a person are liable for paying tax in relation to the supply of any goods or services, and that he shall not withdraw the said option within a period of 1 year from the date of exercising such option. और दूसरा, he has to make a declaration on the invoice which he would issue to the SBP in prescribed form. तो जैसे यहां पर दिया था ना, दोनों ही चीजें आपको करनी पड़ जाएंगी।
दोनों ही चीजें आपको करनी पड़ जाएंगी, ठीक है। तो यहां पर क्या हुआ, सबसे पहले आप अपने आप को रजिस्टर करो और उसके बाद ये डिक्लेरेशन वगैरह फाइल करो, और उसके बाद जब आप इनवॉइस इशू करोगे तो इनवॉइस में भी आप ये वाली चीज डिक्लेयर करके दो। यहां तक की बात आप सब लोगों को समझ में आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट एक और question. In the following case decide who is liable to pay GST if any. You may assume that recipient is located in the taxable territory. Ignore, ये नवंबर 2020 में आया था दो नंबर का। Ignore the aggregate turnover and exemption available. Mr. Kamal Jain, an, an unregistered famous author, received 20 lakh rupees of consideration from PQR Publications Limited for supply of services by way of temporary transfer of a copyright covered under section 13(1A of the Copyright Act relating to original literary works of his new book. ठीक है, तो जाहिर सी बात है PQR Publications Limited को पे करना पड़ेगा क्योंकि ऑथर अनरजिस्टर्ड है। Supply of services by an author by way of transfer of copyright covered under section 13(1A of the Copyright Act 1957 relating to original literary works to a publisher located in the taxable territory is taxable under reverse charge mechanism. Thus, in the given case, the recipient of service, that is PQR Publications Limited, is liable to pay GST. The tax can be paid by the author under forward charge if the author is a registered person. Since in the given case, the author is an unregistered person, the said option is not available to him. I'm sure सबको समझ में आ गया, बोलो निष्ठेन forever. Again, I would like to reiterate, please make sure that you write the legal language. इसका मतलब ये नहीं कि आपको रटा हुआ होना चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये जरूर है कि आपको कुछ-कुछ चीजें उसी फॉर्म में लिखनी चाहिए। और वो कैसे लिखोगे? जब आप बार-बार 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 रिवाइज करोगे तब लीगल लैंग्वेज आपके जहन में घुसने लग जाएगी, आपकी इंटरनलाइज हो जाएगी, वो ऑर्गेनिकली इंटरनलाइज हो जाएगी। ठीक, चलिए next, members of overseeing committee. ये क्या होता है? आरबीआई जो है अपने लिए कमेटी बनाती है, उस कमेटी के मेंबर्स क्या करते हैं, बस ऊपर ऊपर बस ये देखते हैं आरबीआई अपना काम कायदे से कर रही है या नहीं। ठीक है, तो ओवरसीइंग कमेटी के जो मेंबर्स होते हैं आरबीआई को सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। ओवरसीइंग कमेटी के जो मेंबर्स होते हैं वो आरबीआई को सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, देख रहे हैं तुम सही काम कर रहे हो या नहीं, हम्म, हम्म, क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो। इसके लिए आरबीआई उनको पैसा देता है, तो आरबीआई को रिवर्स चार्ज के अंदर जीएसटी पे करना है। If members of an overseeing committee constituted by RBI supply services to the RBI, GST is paid by RBI under reverse charge. Simple. Next, direct selling agents. Direct selling agents क्या होते हैं, आ जाओ देखते हैं। A direct selling agent or a DSA is a person who works as a referral agent for a bank or an F, uh, for, or an NBFC. ठीक है, देखो, the job of a DSA is to find potential customers for the bank they represent. ठीक है, तो अभी बेसिकली मेरे पास कोई बैंक में अकाउंट नहीं है। ठीक है, जैसे वो नहीं होते क्रेडिट कार्ड वाले एजेंट्स, वो क्या करते हैं, डायरेक्ट सेलिंग एजेंट्स ही तो हैं। वो आपको कॉल करके क्या करें, एचडीएफसी बैंक आपको क्रेडिट कार्ड में ये फैसिलिटी दे रहा है, ठीक है, ये सिटी बैंक आपको लोन की फैसिलिटी दे रहा है, वगैरह वगैरह। तो they are basically procuring the customers ना, तो those are direct selling agents. तो direct selling agents are providing the services to the banks, उसकी वजह से बैंक उन्हें पैसा देगा, बैंक पैसा देगा तो बैंक सर्विस रेसिपिएंट हुआ, तो बैंक रिवर्स चार्ज में जीएसटी पे करेगा। सिंपल।
If any services are provided by individual direct selling agents, individual direct selling agents, uh, agents other than body corporate partnership or a limited liability partnership to a banking company or a non-banking financial company located in the taxable territory, GST is paid by the banking company or the non-banking financial company under reverse charge. Simple. Next, agents of business correspondent. Agents of business correspondent. तो ये क्या होता है, जैसे बैंकिंग सर्विसेज कई सारे गांवों में नहीं है, ठीक है, कई सारे गांव के लोगों को पता भी नहीं कि बैंक नाम की कोई चीज होती भी है, कई सारे गांव के लोगों को पता भी नहीं कि बैंक जैसी कोई चीज होती भी है। तो बैंक वालों ने क्या किया, आरबीआई का ये थॉट था, इन लोगों ने एक बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट के नाम से एक नई सर्विस शुरू की, ठीक है। बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट, ये लोग क्या करते हैं, बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट, जिस भी बैंक का बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट होता है वो अपने एजेंट्स अपॉइंट करता है, ठीक है। बैंक की एक यूनिट जिसका नाम है बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट, बैंक की एक यूनिट जिसका नाम है बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट, ये बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट ने अपने एजेंट्स अपॉइंट किए और ये एजेंट्स तोंद वाले आदमियों को, ये एजेंट्स तोंद वाले आदमियों के घर पर जाकर डोर स्टेप बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, डोर स्टेप बैंकिंग। तो ये एजेंट किसका है? ये एजेंट बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट का है। ये बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट इस एजेंट को इसके लिए कमीशन देगा। पैसा कौन दे रहा है? पैसा बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट दे रहा है। रिसीवर कौन हुआ? बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट हुआ। जीएसटी कौन पे करेगा? बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट पे करेगा, ठीक है। तो बैंक्स के यूनिट्स हैं बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट्स, ये अपने एजेंट्स अपॉइंट करते हैं। एजेंट्स लोगों के पास जाकर कहते हैं कि हमारा बैंक है, आपको घर बैठे डोर स्टेप बैंकिंग, आपके दरवाजे पर बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए हम आ गए हैं, ठीक है। तो इस एजेंट ने इस बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट के लिए काम किया, तो agent has supplied the services to the business correspondent, business correspondent has paid some commission, जो पैसा देता है वो रिसीवर होता है, business correspondent is the receiver, business correspondent will be liable to pay GST under reverse charge. देखो, business correspondent agent is an extended arm of a bank branch, provides is an extended arm of a bank branch, provides doorstep banking and financial services to customers in remote areas. तो गांव-गांव में जाकर doorstep banking and financial services provide करता है। If any services are provided by an agent of business correspondent to, to a business correspondent, business correspondent will be a bank branch की extended unit, ठीक है, located in the taxable territory, GST is paid by the business correspondent under reverse charge.
<clears throat> सिक्योरिटी सर्विसेज, सिक्योरिटी सर्विसेज क्या होता है कि आपका मेरे पास फोन आया, आपका मेरे पास फोन आया और आपने कहा यार बंदे चाहिए, गार्ड चाहिए, मैंने आपको गार्ड सप्लाई कर दिया, तो I am supplying the security services, ठीक है, but I am supplying to the, to, I am supplying security services to you. चलो आ जाओ देखते हैं इसको। Security services means providing security personnel, security guards etcetera. If any person other than a body corporate, other than a body corporate, ठीक है, कोई भी कंपनी वगैरह नहीं, supplies the services by way of supply of security personnel to a registered person located in the taxable territory, GST is paid by such taxable person under reverse charge. <clears throat> Simple. अब देखो <clears throat> यहां पर भी वो है जो गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी में था ना पॉइंट, वो पॉइंट यहां पर भी है कि reverse charge is not applicable if the recipient is registered only for deducting tax at source. ठीक है, मतलब कुछ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं ना जो जिन्होंने अपने आप को रजिस्टर करवाया हुआ है लेकिन only for the purposes of deducting TDS, ठीक है, उन लोगों का किसी और को सप्लाई देने का कोई इंटेंशन ही नहीं है। इस बारे में मैंने कल आप लोगों को गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी वाली सर्विसेज बताते हुए पूरे डिटेल में समझाया था ये वाला पॉइंट, ठीक है, कि जो भी ये स्पेसिफाइड रेसिपिएंट्स हैं ये कुछ ना कुछ सर्विस प्रोवाइड कर रहे होंगे। तो अगर कोई भी स्पेसिफाइड रेसिपिएंट है जो कि रजिस्टर हुआ है लेकिन सप्लाई करने के लिए नहीं बल्कि सिर्फ टीडीएस काटने के लिए सरकारी ऑफिसर्स वगैरह, तो उनको अगर आपने सिक्योरिटी पर्सनल सर्विसेज प्रोवाइड की तो उन पर रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा। आइए, तो reverse charge mechanism shall not apply to any person providing services by way of supply of security personnel to a department or establishment of the central government, state government, union territory or local authority or government agencies which has taken registration under GST Act only for the purpose of deducting tax under section 51 and not for making any taxable supply of goods or services. ठीक, नेक्स्ट एंट्री आपके पास, अच्छा क्वेश्चन आ गया। State with reason, person liable to pay GST in the following case. Assume recipient is located in the taxable territory. XYZ and Company, a partnership firm, provides security services to ABC Limited registered under GST. Security services, services provided by way of secure, supply of security personnel provided by any person other than a body corporate to a registered person is liable to be taxed under reverse charge basis. Hence, ABC Limited registered under GST shall be liable to pay tax on the same. ठीक है, तो यहां पर क्या था, ये पार्टनरशिप फर्म थी, पार्टनरशिप फर्म में इन्होंने एबीसी लिमिटेड को सर्विसेज प्रोवाइड की और एबीसी लिमिटेड रजिस्टर्ड है, तो ऑब्वियसली एबीसी लिमिटेड आपको रिवर्स चार्ज में टैक्स पे कर देगा। समझ आ गया जी पार्थ गोस्वामी, बड़ी अच्छी बात है। आइए next, renting of motor vehicles. Last year Rakshabandhan पे, लास्ट ईयर रक्षाबंधन पे मैं हैदराबाद गया था, चारू के भैया भाभी रहते थे वहां पर, अब नहीं रहते वहां, ठीक है, अब कहीं और रहते हैं। तो लास्ट ईयर रक्षाबंधन पर अगस्त में मैं हैदराबाद गया था, चारू के भैया भाभी रहते थे, क्योंकि रेंट पे रहते थे, लंबा टाइम था नहीं, या मतलब लंबा टाइम इन द सेंस लंबे टाइम तक रहने का कोई इंटेंशन था नहीं, तो भैया के पास अपनी गाड़ी नहीं थी, ठीक है, भैया के पास गाड़ी नहीं थी, ऑफिस आना जाना होता था, वो लोग transport of goods and passengers वही लोग भेज देते थे गाड़ी, उन्हीं में हो जाता था। पर जब हम दोनों गए, चारू और मैं गए हैदराबाद, तो फिर भैया भाभी को लगा कि यार ये लोग तीन दिन के लिए आ रहे हैं, इनको घुमाएंगे कैसे, गाड़ी तो है नहीं हमारे पास। तो इन्होंने जूम कार से, इन्होंने जूम कार से गाड़ी रेंट पर ले ली, इन्होंने जूम कार से गाड़ी रेंट पर ले ली। This is known as renting of motor vehicles. Ola Uber क्या करते हैं? Ola Uber transportation of passenger वाली सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। ओला उबर सिर्फ आपको गाड़ी नहीं देते, गाड़ी के साथ ड्राइवर भी देते हैं, ठीक है। ओला उबर वाले आपको गाड़ी के साथ ड्राइवर भी देते हैं और आपको जहां जहां जाना है वहां वहां छोड़ के आते हैं। लेकिन जूम कार वालों ने क्या किया, आपको गाड़ी पकड़ा दी, आप तीन दिन के लिए गाड़ी यूज करो, इसके लिए हम आपसे किराया लेंगे, तीन दिन बाद गाड़ी हम वापस ले जाएंगे। तो this is renting of motor vehicles. ठीक, आइए सर, ड्राइवर नहीं देंगे, हाँ जी। Service by way of renting of any motor vehicle des- uh, designed to carry passengers where the cost of the fuel is included in the consideration charged from the service recipient are taxable uh, at the following two rates. If the supplier of services has taken only limited ITC, तो 5% लगता है. Limited ITC of input services in the same line of business. If the supplier of services has taken ITC on goods or services used in supplying the business services or renting, and the supplier opts to pay GST. बिल्कुल वैसे ही है जैसे गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी वाला था ना. गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी वाले में क्या था? गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी वाले में क्या था? पांच परसेंट या बारह परसेंट। पांच परसेंट पे कोई आईटीसी नहीं मिलता था और रिवर्स चार्ज लगता था। बारह परसेंट पर आईटीसी मिल जाता था और फॉरवर्ड चार्ज लगता था। ठीक है, यहां पर अगर मैं इसको गुड्स ट्रांसपोर्ट की जगह रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल्स कर देता हूं तो पांच परसेंट पे आईटीसी मिलेगा तो, लेकिन लिमिटेड आईटीसी मिलेगा, लिमिटेड आईटीसी मिलेगा। अब ये कैसे मिलेगा वो हम लोग इनपुट टैक्स क्रेडिट वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। ठीक है, अभी आप बस इतना समझो कि अगर आपने पांच परसेंट के अंदर अपने आप को रजिस्टर कराया तो आप सबका आईटीसी नहीं ले सकते, आप लिमिटेड आईटीसी ले सकते हो। आप सिर्फ उन्हीं चीजों का आईटीसी लोगे जिन चीजों का इस्तेमाल आपने किया है आगे सर्विस प्रोवाइड करने के लिए। ठीक है, बाकी इसके बारे में टेक्निकल डिटेल्स हम लोग इनपुट टैक्स क्रेडिट वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। तो बस यही है।
From the second sub-bullet above, it is clear that if supplier of services by way of renting of motor vehicles wants to avail ITC of goods or services used in supplying the services of transportation, then he only then he only will have to pay GST at 12%. ठीक है, if however he doesn't want to pay GST, then GST shall be paid by the recipient under reverse charge mechanism and the rate applicable will be 5%. In this case, only limited ITC किसका of input services in the same line of business can be taken. ठीक है, मतलब क्या हुआ कि आपने किसी और से कार रेंट पर ली और उस कार को आपने आगे रेंट पर कर दिया, ये मतलब हुआ सेम लाइन ऑफ बिजनेस। पता लगा जूम कार के पास मैंने रिक्वेस्ट भेजी कि आप मेरे को गाड़ी किराए पर दीजिए, जूम कार के पास जितनी गाड़ियां थी वो, वो सारी की सारी बुक थी, तो जूम कार ने किसी और से कहा कि आप मुझे गाड़ी किराए पर दीजिए और फिर जूम कार ने मेरे को प्रोवाइड की, तो जूम कार उसको देगा तो उसको जीएसटी भी दिया होगा, तो उस जीएसटी का आईटीसी मुझे मेरे अगेंस्ट अवेल किया जा सकता है। The reverse charge provisions are applicable only if the supplier is other than a body corporate, does not issue an invoice charging GST at 12% from service recipient and supplies the services to a body corporate. ठीक है, मतलब अगर बॉडी कॉर्पोरेट को देगा सिर्फ तभी देना होगा। तो पिछले साल जब हम लोग गए थे और भैया ने जूम कार ली थी, तो क्या भैया को रिवर्स चार्ज में जीएसटी पे करना पड़ा होगा? नहीं। क्यों? क्योंकि भैया भैया है, बॉडी कॉर्पोरेट नहीं। ठीक है, तो ये अगर एक individual person other than a body corporate, supplier is other than a body corporate supplying services to a body corporate, तभी जीएसटी का रिवर्स चार्ज लगेगा। तो ये चीज है। Person liable to pay tax under renting of motor vehicles, तो where GST is payable at 5%, supplier is other than body corporate, उसके अंदर भी देखो supplier recipient is a body corporate, recipient is other than a body corporate. अगर supplier is other than a body corporate and recipient is a body corporate तो रिवर्स चार्ज लगेगा, person liable to pay GST is a recipient. ठीक, अगर recipient is other than body corporate तो फॉरवर्ड चार्ज लग जाएगा, तो person liable to pay GST is a supplier. अच्छा, अगर आप 5% के अंदर हो और सप्लायर एक बॉडी कॉर्पोरेट है तो भी फॉरवर्ड चार्ज लग जाएगा, और अगर आपने 12% लिया है तो भी फॉरवर्ड चार्ज लग जाएगा। ठीक, आगे देखिए, lending of securities, lending of securities, I think this is the last, yes I think this is the last, yes, उसके बाद एनालिसिस ऑफ सेक्शन 5 करेंगे। ठीक है, लेंडिंग ऑफ सिक्योरिटीज का क्या मतलब होता है? मुझे शेयर्स चाहिए उधार पर, मैं शेयर्स खरीदना नहीं चाहता, मैं शेयर्स उधार लेना चाहता हूं। तो सेबी ने कुछ अप्रूव कर रखे हैं इंटरमीडियरीज। ठीक, सेबी ने कुछ इंटरमीडियरीज अप्रूव कर रखे हैं, जैसे, जैसे सेबी ने शेयर्स को खरीदने बेचने के लिए कई सारे इंटरमीडिएट्स, इंटरमीडियरीज अप्रूव कर रखे हैं, ग्रो, जीरोधा, अपस्टॉक्स वगैरह वगैरह। ठीक है, सेबी ने अगर आपको शेयर्स खरीदने या बेचने हैं तो आप डायरेक्टली शेयर मार्केट में जाके नहीं बेचते हो, आप शेयर मार्केट के शेयर मार्केट में कैसे जाते हो, एक इंटरमीडियरी के थ्रू जाते हो, चाहे वो ग्रो हो, चाहे वो जीरोधा हो, चाहे वो अपस्टॉक्स हो वगैरह वगैरह, राइट। लेकिन यहां पर आप शेयर्स खरीदते बेचते हो। अगर आपको शेयर्स खरीदने नहीं है, आपको शेयर सिर्फ उधार पर लेना है, आपको शेयर्स बेचने नहीं है, आपको शेयर्स सिर्फ उधार पर देने हैं, तो फिर सेबी ने उसके लिए भी कुछ इंटरमीडिएट्स को अप्रूव कर रखा है। तो जो शेयर्स उधार पर देना चाहता है वो अपने शेयर्स इन इंटरमीडिएट्स के पास डिपॉजिट कर देगा, और जो बंदा शेयर्स को उधार पर लेना चाहता है वो भी इन इंटरमीडिएट्स के पास जाकर उन शेयर्स को उधार पर ले लेगा, बस। तो ये होता है लेंडिंग ऑफ सिक्योरिटीज। आइए, Securities Lending Scheme 1997 is regulated by SEBI for the purposes of facilitating lending and borrowing of securities. This lending and borrowing takes place through an intermediary which is approved by SEBI <clears throat> and this completely, uh, and this complete anonymity between the borrower and the lender. मतलब आपको नहीं पता चलेगा आपने आपके पास किसके शेयर्स उधार पे हैं, और देने वाले को भी नहीं पता लगेगा कि मैंने तो उधार दे दिया, किसको मिला। तो there is complete anonymity between the borrower and the lender. The lender charges some fee from the borrower for lending his securities. सीधी सी बात है, अगर मैं आपको उधार दे रहा हूं अपनी सिक्योरिटीज, अगर मैं आपको अपनी सिक्योरिटीज उधार दे रहा हूं तो मैं आपसे कोई फीस चार्ज करूंगा। अब ये फीस आपको तो पता नहीं है कि आपकी सिक्योरिटी किसके पास जा रही है, तो इंटरमीडिएरी आपको पास ऑन करेगा। Since the lender charges some fees from the borrower, this transaction is not a transaction purely in securities. याद है आपको? क्योंकि आपके दिमाग में चल रहा होगा सर सिक्योरिटीज तो ना तो गुड्स की डेफिनेशन में आती है और ना ही सर्विसेज की डेफिनेशन में आती है। गुड्स का मतलब क्या? Any kind of movable property other than money and securities. Service का मतलब क्या? Anything other than goods, money and securities. तो सिक्योरिटीज जो है वो ना तो गुड्स की डेफिनेशन में आता है और ना ही सर्विसेज की डेफिनेशन में आता है। तो सिक्योरिटीज का ट्रांजैक्शन जो है, सिक्योरिटीज का जो ट्रांजैक्शन है उस पर जीएसटी के बारे में हम बात ही क्यों कर रहे हैं? क्योंकि यहां पर सिर्फ सिक्योरिटीज खरीदने बेचने वाली बात नहीं हो रही है, यहां पर सिर्फ सिक्योरिटीज के एक्सचेंज की बात नहीं हो रही है, यहां पर सिक्योरिटीज को उधार देने पर हम कुछ एक्स्ट्रा कमीशन चार्ज कर रहे हैं, कुछ extra rent, rental income charge कर रहे हैं, इसलिए यहां पर जीएसटी लगने की बात हो रही है। This is not a transaction purely in securities. ठीक है। The lender deposits the securities registered in his name. Lender deposits the securities registered in his name or in name of any other person duly authorized on his behalf with an approved intermediary for the purposes of lending under the scheme of SEBI. The borrower borrows the securities under the scheme through an approved intermediary of SEBI. In this case, GST is paid by the borrower under reverse charge. ठीक है sir, GST is paid by the borrower under reverse charge, right? And with this, जितने भी reverse charge वाली सर्विसेज थी वो हमारी खत्म हो जाती है। तो एनालिसिस ऑफ सेक्शन 9(1 हमने कल कर लिया था, 9(2 हमने कल कर लिया था, 9(3 और 4 का हम लोगों ने कल शुरू किया था, और आज 9(3 और 4 का एनालिसिस हमारा अब खत्म हो जाता है। अब हम लोग आ जाते हैं एनालिसिस ऑफ सेक्शन 9(5 पर। सुनना मेरी बात बहुत ध्यान से।
मैं हूं निष्ठेन, ठीक है। मैंने लिखी टैक्स की बुक्स, मैंने लिखी टैक्स की बुक्स। मैं चाहता हूं ये टैक्स की बुक्स मैं बेचूं। कैसे बेचूंगा? मैं गया अमेज़न के पास, मैं गया अमेज़न के पास, ठीक है। अमेज़न ने क्या किया, अमेज़न ने मेरी टैक्स की बुक्स अपनी वेबसाइट पर लिस्ट की। अमेज़न ने मेरी टैक्स की बुक्स अपनी वेबसाइट पर लिस्ट की और यहां पर हो आप छोटे छोटे नन्हे मुन्ने स्टूडेंट्स, आप अमेज़न की वेबसाइट पर जाकर ये मेरी बुक्स खरीद रहे हो, ठीक है। अभी यहां हो क्या रहा है, क्या मेरी बुक्स अमेज़न के पास है? नहीं। क्या आपको बुक्स अमेज़न भेज रहा है? नहीं। आपको बुक्स मैं भेज रहा हूं, आपको बुक्स मैं भेज रहा हूं थ्रू अमेज़न, आपको बुक्स मैं भेज रहा हूं थ्रू अमेज़न, ठीक है। तो आई एम यूजिंग अमेज़न की services to supply my goods and services to the consumers, ठीक है। इसके लिए, इसके लिए अमेज़न मुझसे कुछ चार्ज करेगा, अमेज़न मुझसे कुछ चार्ज करेगा, कुछ पैसा लेगा ना कि भाई तुम्हारी किताबें नॉर्मली तो नहीं पहुंच पा रही थी कस्टमर्स तक, क्योंकि हमारी वेबसाइट पर लिस्टेड है, इसलिए अब तुम्हारी किताबें कस्टमर्स तक पहुंच पा रही हैं, ठीक है। तो अमेज़न मुझे सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है और मैं इसके लिए अमेज़न को कुछ कंसिडरेशन दूंगा, मैं इसके लिए अमेज़न को कुछ कंसिडरेशन दूंगा, ठीक है। इसको बोलते हैं ई कॉमर्स ऑपरेटर, इसको बोलते हैं electronic commerce operator. Amazon is the electronic commerce operator, एक ऐसा बंदा जिसके पास अपनी वेबसाइट है जहां पर वो सप्लायर्स के प्रोडक्ट्स या सर्विसेज को लिस्ट कर सकता है। Who is an electronic commerce operator? एक ऐसा बंदा जिसकी अपनी खुद की वेबसाइट है जहां पर वो सप्लायर्स के गुड्स या प्रोडक्ट, गुड्स या सर्विसेज को लिस्ट कर सकता है। And who am I? I am known as the electronic commerce participant. I am the electronic commerce participant. ठीक है, तो who, who is receiving the services? I am receiving the services. I am paying the consideration. जो कंसिडरेशन देता है वो रेसिपिएंट होता है। तो यहां पर टैक्स कौन पे करेगा? यहां पर टैक्स कौन पे करेगा? आओ देखते हैं। ठीक है, यहां टैक्स कौन पे करेगा? आओ देखते हैं कौन पे करेगा। यहां tax electronic commerce operator पे करेगा। अरे सर, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर तो सप्लायर है, तो रिवर्स चार्ज के बारे में थोड़ी बात हो रही है यहां पर। यहां रिवर्स चार्ज के बारे में थोड़ी बात हो रही है। रिवर्स चार्ज के बारे में तो नाइन थ्री और नाइन फोर में बात हो रही थी ना। रिवर्स चार्ज के बारे में ये होता है। यहां पर भी अभी आपके दिमाग में ना रिवर्स चार्ज से बाहर निकलने में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है, क्योंकि when you are done with the reverse charge, उसके बाद कुछ भी होगा ना, आप यही सोचोगे अरे यार इसमें तो रेसिपिएंट को देना चाहिए, रेसिपिएंट तो ये तो सप्लायर क्यों दे रहा है। आप भूल जाते हो कि reverse charge is only the exception to the generally prevailing principle. और जनरली प्रिवेलिंग प्रिंसिपल क्या है कि फॉरवर्ड चार्ज में जीएसटी पे किया जाता है ना।
ठीक है, गेटिंग इट? ही ही गीतांजलि, पानी पी लेता हूं मैं। ठीक, तो यहां याद रखना, क्या याद रखना कि सिर्फ वो जो कुछ सर्विसेज थी स्पेसिफाइड कैटेगरी ऑफ सर्विसेज जो नोटिफिकेशन नंबर तेरह बटे दो हजार सत्रह में लिस्टेड थी, सिर्फ उन पर रिवर्स चार्ज लगता है, हर जगह रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा। तो यहां पर कौन पे करेगा टैक्स? यहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर पे करेगा टैक्स। अरे बाप रे, इसको नहीं पढ़ेंगे, इसको फिलहाल नहीं पढ़ेंगे, सीधा इसका एनालिसिस देखते हैं। Electronic commerce operator means the supply of goods or services or both, including digital products over digital or electronic network. Electronic commerce operator ECO is any person who owns, operates or manages an electronic platform for supply of goods or services or both. <clears throat> Sometimes ECO itself supplies the goods or services displayed on its electronic portal. दोनों तरह के होते हैं, कुछ goods हो सकता है Amazon के पास हो, कुछ goods हो सकता है Amazon के पास हो। However, many a times the products or services displayed on the electronic portal are actually supplied by some other person to the consumer. ठीक है, तो कई बार तो Amazon के पास जो प्रोडक्ट्स आपको दिख रहे हैं वो Amazon खुद अपने गोडाउन से भेजेगा। कई बार Amazon सेलर को कांटेक्ट करेगा, भाई तुम्हारे पास से ऑर्डर है, तुम्हारे लिए ऑर्डर आए, दो ऑर्डर फुलफिल करो। ठीक। When a consumer places an order for a particular product or service on this electronic portal, the actual supplier supplies the selected product or service to the consumer. The price or the consideration for the product or the service is collected by the ECO from the consumer. Amazon consumer से पैसा लेता है and pass on the and the, the, the price is consideration is collected by the ECO from the consumer and passed on to the actual supplier after deduction of commission by the ECO. तो electronic commerce operator उस पे commission काट लेता है। The government may, on the recommendations of CGST Council, notify specific categories of services, the tax on the supplies of which shall be paid by the ECO if such services are supplied through it. ठीक है, तो क्या सारे के सारे इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर्स को फॉरवर्ड चार्ज में जीएसटी पे करना होगा? क्या सारे के सारे इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर्स पर जीएसटी लगेगा? No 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 no. Government ने काउंसिल के रिकमेंडेशंस पर चार ऐसे केसेस बताए हैं जहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर, गवर्नमेंट ने काउंसिल के रिकमेंडेशंस पर चार ऐसे केसेस बताए हैं जहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर जीएसटी पे करेगा। बड़ी इंटरेस्टिंग केसेस हैं, आओ देखते हैं।
Few services have been notified. Now what are those few services? For instance, services by way of transportation of passengers by radio taxi, motor cab, maxi cab, motorcycle. If the electronic service provider doesn't have physical presence in the taxable territory, its representation, its representative shall have to pay tax. अभी ये सिर्फ इंस्टेंस के तौर पर है, अभी हम लोग समझेंगे, एक एक चीज समझेंगे, ठीक है। तो ये वाली चीज इतना समझ लो, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर्स मतलब ओला उबर, ठीक है। तो ओला उबर इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर है, ओला की ऐप है, राइट। और गाड़ी किसकी होती है, कभी आप सुनना, कभी अगर आप ओला वोला में वो ट्रैवल करोगे ना, तो आप ड्राइवर से पूछना, आप ड्राइवर से पूछना भैया गाड़ी आपकी है, तो बोलेगा हाँ। मैंने पहले बहुत ड्राइवर से बात की है, ठीक है। मैं नोएडा में रहता था, चारू गुड़गांव में रहती थी, तो मिलने के लिए हम लोगों को ट्रैवल करते रहना पड़ता था। तो गुड़गांव में एक पॉइंट तक तो मेट्रो जाती थी, उसके बाद कैब लेनी पड़ती थी, ठीक है। या कभी-कभी ऐसा भी होता था कि पूरा चलो भाई गुड़गांव से नोएडा कैब में चलते, तो ओला या ऊबर, ठीक है। ओला बुला ले बुला ले तू, इसी में टैक्स दे, ठीक है, तो ये वाली चीज है। तो अभी ओला उबर में जब भी आप देखोगे तो वो ना एग्रीगेटर की तरह से काम करते हैं। मुझे टैक्सी चाहिए और किसी और के पास टैक्सी है, ओला का खुद कुछ नहीं है, ठीक है। तो ओला ने टैक्सी देने वाले को मेरे से मिलवा दिया, बस इतना सा काम है। तो इस पर जीएसटी कौन पे करेगा? इस पर जीएसटी ओला उबर पे करेगा, ठीक। देखो, अगर इलेक्ट्रॉनिक सर्विस प्रोवाइडर की टैक्सेबल टेरिटरी में फिजिकल प्रेजेंस नहीं है तो उसका रिप्रेजेंटेटिव टैक्स पे करेगा। अगर रिप्रेजेंटेटिव भी नहीं है टैक्सेबल टेरिटरी में, अगर रिप्रेजेंटेटिव भी नहीं है टैक्सेबल टेरिटरी में, तो ओला उबर या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर वो उसको एक रिप्रेजेंटेटिव अपॉइंट करना पड़ेगा, उसको कोई एक रिप्रेजेंटेटिव अपॉइंट करना पड़ेगा जिससे वो टैक्स पे करे, ठीक। Now let's see notification number 17/2017। यहां पर categories of service, the tax on intra state supplies of which shall be paid by electronic commerce operator. आ जाओ देखते हैं, चार कैटेगरीज है, बड़ा मजा आएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग। पहला, services by way of transportation of passengers by a radio taxi, motor cab, maxi cab, motorcycle, omnibus और एनी अदर मोटर व्हीकल, ठीक है। अब ये सारी बेसिकली है वही, इनके अलग-अलग डेफिनेशंस हैं। जैसे रेडियो टैक्सी का मतलब होता है एक ऐसी टैक्सी जहां पर टू वे कम्युनिकेशन पॉसिबल है और जीपीएस ट्रैकिंग पॉसिबल है, ठीक है। रेडियो टैक्सी मतलब एक ऐसी टैक्सी जहां पर टू वे कम्युनिकेशन पॉसिबल है, ये आपसे एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, ठीक है। बस एग्जाम में आपको ये सारे वर्ड्स याद होने चाहिए, बाकी इन वर्ड्स का मतलब वही है, मोटा मोटी गाड़ी, ट्रांसपोर्ट ऑफ पैसेंजर्स वाली, ठीक। तो radio taxi, motor cab, maxi cab, motorcycle, omnibus और एनी अदर मोटर व्हीकल, सब तो आ गया यहां पर, ठीक है। तो यहां पर radio taxi, motor cab, maxi cab, motorcycle, omnibus और एनी अदर मोटर व्हीकल, मतलब ओला उबर वाली सर्विसेज। तो यहां पर ओला उबर को देना पड़ेगा, क्या देना पड़ेगा? टैक्स पे करना पड़ेगा as an e commerce operator. अब मेरी बात जरा ध्यान से सुनना, ये जो तीन चीजें हैं ना, मोटरसाइकिल, ऑमनीबस और एनी अदर मोटर व्हीकल, ध्यान दीजिएगा प्लीज, ध्यान दीजिएगा प्लीज। ये जो तीन चीजें हैं, मोटरसाइकिल, ऑमनीबस और एनी अदर मोटर व्हीकल, ये नोटिफिकेशन नंबर 17/2021 विद इफेक्ट फ्रॉम 1 जनवरी 2022 ऐड की गई है। उससे पहले बस इतना ही था, मैक्सी कैब तक था, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन कैसा आता है मैं आपको बताता हूं। क्वेश्चन इसमें बस यही आएगा कि transportation of services, transportation of passenger services are provided by an omnibus, ठीक है। तो आपको वहां पर क्लिक हो जाएगा, हाँ हाँ ऑमनीबस है तो ईसीओ को टैक्स पे करना पड़ेगा, बस इतना ही आपको याद रखना है, ठीक है। तो Ola Uber, now services by way of providing accommodation in hotels, inns, guest houses, clubs, campsites or any other commercial places meant for residential or lodging purposes, except where the person supplying such service through electronic commerce operator is liable to registration under ये, ये, ये। Basically OYO hotels. OYO hotels क्या कर रहे हैं? छोटी छोटी प्रॉपर्टीज, कहीं कहीं से भी छोटी छोटी प्रॉपर्टीज उसका कंस्ट्रक्शन करवा दे रहे हैं, मतलब प्रॉपर्टीज ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है उसको कन्वर्ट करवा दे रहे हैं इनटू एन होटल, ठीक है। मेरे पास कोई एक 2 स्टोरीड 3 स्टोरीड मकान पड़ा हुआ है, ओयो वालों ने कहा हाँ हाँ ठीक है ठीक है चलो एक काम करते हैं, तुम, तुम इस पर बेचो, ठीक है। तो मैंने अपनी प्रॉपर्टी को ओयो में लिस्ट करवा लिया, मैंने अपनी प्रॉपर्टी को ओयो में लिस्ट करवा लिया। अब आपको कमरा चाहिए तो आपने ओयो होटल्स में जाकर देखा और आप मेरे वाले होटल में आकर रुक गए, ठीक है। तो मेरे होटल के बारे में, मेरे घर के बारे में, मेरे कमरों के बारे में आपको नहीं पता था, आपको ओयो के थ्रू पता चला। तो OYO is the, OYO is the ECO and OYO, जो ओयो जो है वो टैक्स पे करेगा। लेकिन अगर मैं कोई बड़ा होटल हुआ तो, अगर मैं कोई बड़ा होटल हुआ, if I am liable to get registered then, then I will, I will pay GST, ठीक है। If I am liable to get registered, ये सेक्शन 22 आपको जो दिखाई दे रहा है, सेक्शन 22 रजिस्ट्रेशन के बारे में बात करता है, ठीक है। तो अगर मेरा बड़ा सा होटल है, जैसे आप देखो मेक माई ट्रिप वगैरह में भी तो बड़े बड़े होटल सारे के सारे, ये ताज, ओबरॉय, मैरियट और ये सारे के सारे होटल्स लिस्टेड है, तो आपको क्या लगता है उस पर मेक माई ट्रिप देगा क्या? नहीं। कभी भी अगर आप मेक माई ट्रिप से कोई बड़ा सा होटल बुक करो ना, और वहां पर आप मेक माई ट्रिप वालों से कहो कि मेरे को जीएसटी इनवॉइस चाहिए, तो मेक माई ट्रिप वाले पता है क्या बोलते हैं, जब आप होटल से चेकआउट करोगे तो होटल वालों से मांगना, जब आप होटल से चेकआउट करोगे तो होटल वालों से मांगना। मतलब आपने, आपने क्या किया, आपने मेक माई ट्रिप के थ्रू, आपने मेक माई ट्रिप के थ्रू सपोज मैरियट बुक किया, राइट। अब मेक माई ट्रिप वाले आपको जीएसटी इनवॉइस नहीं देंगे, जो होटल का बिल होगा, होटल के बिल के ऊपर जो जीएसटी लगेगा उसकी इनवॉइस आपको होटल से लेनी पड़ेगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि उस पर होटल वालों को जीएसटी पे करना होगा, ठीक है। लेकिन अगर आप ओयो के थ्रू जाकर किसी भी दो कमरे के मकान में जाकर रुक गए एज अ होटल कि हाँ ठीक है उस टाइप का, तो फिर वहां पर ओयो को ई कॉमर्स ऑपरेटर की तरफ से टैक्स पे करना पड़ जाएगा, ठीक है जी।
ऑलराइट, चलो आओ next. Services by way of housekeeping such as plumbing, carpentering, etc., except where the person supplying such service through electronic commerce operator is liable for registration. ठीक है, तो ये क्या हो गया, अर्बन कंपनी, अर्बन क्लैप वगैरह। ये कहता है ना, हम आपके घर आके आपके बाल काट देंगे, हम आपके घर आकर आपके बाथरूम साफ कर देंगे, हम आपके घर आकर आपकी बिजली ठीक कर देंगे वगैरह वगैरह। तो इन्होंने क्या किया हुआ है, अर्बन कंपनी या अर्बन क्लैप जिस भी नाम से वो है, <clears throat> वो एक ई कॉमर्स ऑपरेटर है। आप अर्बन कंपनी के वेबसाइट पर जाओ, आपको कारपेंटर चाहिए, आपको प्लम्बर चाहिए, आपको इलेक्ट्रिशियन चाहिए, तो आप अर्बन कंपनी में बहुत सारे इलेक्ट्रिशियंस, प्लम्बर्स और ये सारे कारपेंटर्स वगैरह, ये सारी की सारी सर्विसेज प्रोवाइडेड करने, प्रोवाइड करने वाले लिस्टेड है, राइट। तो ऐसे केस में टैक्स कौन पे करेगा, अर्बन कंपनी पे करेगी। लेकिन अगर ये जो ये जो कारपेंटर है, प्लम्बर है, इलेक्ट्रिशियंस है, ये खुद अपने में जीएसटी में रजिस्टर्ड है तो, तो वो लोग खुद पे करेंगे। और अब ये आता है बड़ा ही प्यारा सा पॉइंट, ये पूरा का पूरा पॉइंट जो है अमेंडमेंट है। तो ये पॉइंट नवंबर 22 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नवंबर 22 वाले स्टूडेंट्स के लिए वाला पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि this entire point is an addition. <clears throat> ठीक है, ये वाला पॉइंट पहले नहीं था, मई 2022 में ये वाला पॉइंट नहीं आया था। नवंबर 22 वाले स्टूडेंट्स के लिए ये वाला पॉइंट अमेंडमेंट है। तो इससे सवाल आ सकता है आपके एग्जाम में। क्या सवाल है? <clears throat> सवाल क्या है? सवाल यह है कि अगर आप स्विगी जोमैटो से खाना मंगाते हो, अगर आप स्विगी या जोमैटो से खाना मंगाते हो, ठीक है, तो अभी क्या हो गया है, स्विगी जोमैटो में क्या होता है, जैसे मैं, मेरा कई बार मन करता है, मेरा सच में बहुत मन करता है, बहुत मन करता है मेरा कि मैं चारू से कई बार कहता हूं कि यार अपना ना एक छोटा सा कैफे खोलते हैं। कैफे भी क्या, कॉफी सैंडविचेस, ये ना हम लोग बना बना के स्विगी जोमैटो के थ्रू बेचना शुरू करते हैं। ठीक है, एकदम एकदम सीधी बात बता रहा हूं मैं आपको। मेरा मन है कि सैंडविचेस बनाए, सैंडविचेस बनाकर स्विगी पर अपने आप को लिस्ट कर दें, निष्ठेन ढाबा। ठीक है, तो निष्ठेन ढाबा के नाम से स्विगी जोमैटो पर मैंने अपने आप को लिस्ट करवा दिया। अब आपको रात को भूख लगी, आपने स्विगी पर देखा निष्ठेन ढाबा ओपन है, निष्ठेन ढाबा से आपने ऑर्डर किया सैंडविच, मैंने सैंडविच स्विगी वाला बंदा मेरे पास आया और सैंडविच मैंने दे दिया, स्विगी वाले बंदे ने आपको भेज दिया। ठीक है, तो अब इस केस में मैं तो बहुत छोटा आदमी हूं, मैं तो बहुत छोटा आदमी हूं, तो क्या मैं टैक्स दूंगा इस पर? नहीं, मैं कोई टैक्स नहीं दूंगा। यहां पर टैक्स किसको देना पड़ेगा? यहां पर टैक्स स्विगी और जोमैटो वालों को टैक्स देना पड़ेगा। यहां पर स्विगी और जोमैटो वालों को टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन लेकिन स्विगी जोमैटो पर तो बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स भी है ना, स्विगी जोमैटो पर तो बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स भी लिस्टेड होते हैं। ठीक है, जैसे यहां पर एक है काके दी हट्टी। ठीक है, <clears throat> तो अगर मेरे को काके दी हट्टी से मंगवाना है तो काके दी हट्टी की तो अच्छा खासा बड़ा सा रेस्टोरेंट है उसका, तो मैं अगर स्विगी से वहां से बटर पनीर मसाला और बटर नान मंगवा रहा हूं काके दी हट्टी से, तो क्या स्विगी को पेमेंट करना होगा टैक्स का? नहीं, तब काके दी हट्टी ही पेमेंट करेगा। ठीक है, तब काके दी हट्टी पेमेंट करेगा। मैकडोनल्ड्स, मैकडोनल्ड्स से मैं बर्गर्स मंगवा रहा हूं थ्रू स्विगी, तो क्या स्विगी उसके बिहाफ पर जीएसटी पे करेगा? नहीं, मैकडोनल्ड्स पे करेगा।
Supply of restaurant service, supply of restaurant service, बस। फिर आगे देखो, other than the services supplied by a restaurant, eating joints, etc., located at a specified premises, located at a specified premises. Now, what are these specified premises? ये specified premise मतलब होता है एक ऐसा होटल जिसका पर नाइट पर रूम का किराया कम से कम साढ़े सात हजार रुपए है। ठीक है, तो यहां पर इन लोगों ने पूरा स्पेसिफाई कर दिया है कि अगर आप बड़े होटल वाले हो, अगर आप बड़े होटल वाले हो, ठीक है, अगर आप बड़े होटल वाले हो तो यहां पर अभी मैकडोनल्ड्स एक्सक्लूड हो गया, काके दी हट्टी एक्सक्लूड हो गया। क्यों? क्योंकि वो होटल के अंदर नहीं बने हुए, ठीक है, वो होटल के अंदर नहीं बने। अगर आपका कोई रेस्टोरेंट, अगर आपका रेस्टोरेंट एक किसी बड़े होटल के अंदर है, how do you know whether a hotel is a big hotel और a small hotel? If the per room tariff, per night per room का चार्ज अगर किसी भी यूनिट का, क्योंकि होटल्स में अलग-अलग टाइप के रूम्स होते हैं, ठीक है, एक सिंपल रूम होता है, एक डीलक्स रूम होता है, एक क्वीन साइज रूम होता है, एक बालकनी व्यू रूम होता है, एक वो, अ, माउंटेन व्यू रूम होता है, एक पूल साइड व्यू रूम होता है, एक रोड व्यू रूम होता है, एक हिल व्यू रूम होता है, पता है, कंट्री व्यू रूम होता है, बहुत सारे अलग-अलग टाइप के रूम्स होते हैं। तो यहां पर बोला गया कि अगर आपके किसी भी रूम का किराया एक रात का साढ़े सात हजार से ज्यादा है, साढ़े सात हजार से ज्यादा है, मतलब आप एक बड़े होटल हो, साढ़े सात हजार पर night is a huge amount, ठीक है, तो आप एक बड़े होटल हो और आपके अंदर अगर कोई एक रेस्टोरेंट है और वो भले ही स्विगी एंड जोमैटो के थ्रू पे कर रहा हो, लेकिन फिर भी जीएसटी स्विगी जोमैटो नहीं पे करेंगे, जीएसटी आप ही पे करोगे। देखिए जी, restaurant service means supply by way of or as part of service of goods being food or any other article for human consumption or any drink provided by a restaurant, eating joint including a mess, canteen, whether for consumption or on, uh, uh, whether for consumption on or away from the premises where such food or other article for human consumption or drink is supplied. Specified premises का मतलब premises providing hotel accommodation service having declared tariff of any unit of accommodation above 7,500 rupees per unit per day or equivalent. If a restaurant is supplying restaurant services to a customer, ध्यान देना, if a restaurant is supplying restaurant services to a customer through Zomato or Swiggy, then Zomato or Swiggy will be liable to pay tax. However, if the restaurant is located in a hotel, ठीक है, मैंने बहुत सिंप्लीफाई करके लिखा हुआ है यहां पर, if the restaurant is located in a hotel in which the tariff of any of the room, in which the tariff of any of the rooms is above 7,500, then the restaurant is liable to pay the tax even if it provides the services through Zomato or Swiggy. I hope अब ये वाला पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया होगा। <clears throat> ठीक है जी, अब ये वाला पॉइंट आप सब लोगों को कायदे से समझ में आ गया होगा।
नाउ देखो, a restaurant owner provided restaurant service, इस क्वेश्चन को भी आप इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना क्योंकि इसी के सिमिलर, इसी के जैसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है। नवंबर 22 के लिए अमेंडमेंट है। आप अगर अभी वो देखोगे ना अपना icai का स्टडी मटेरियल, तो उसमें ये पॉइंट आपको चैप्टर के अंदर नहीं दिखाई देगा, ठीक है। चैप्टर के अंदर क्यों नहीं दिखाई देगा? Because this is an amendment. तो अमेंडमेंट icai कैसा करता है? स्टैट्यूटरी updates निकाल के करता है, वहां पर आपको दिख जाएगा, लेकिन अभी आपको चैप्टर के अंदर नहीं दिखाई देगा क्योंकि मई 2023 का स्टडी मटेरियल आया नहीं है इनडायरेक्ट टैक्स का, और नवंबर 22 वाला जो है वो वही बहुत पुराना वाला चल रहा है जो कि मई 22 के लिए था, ठीक है। तो आओ देखो, A restaurant owner provided restaurant services in Rajasthan through an electronic commerce operator, Zomato. The restaurant owner is not liable to get registered as per the provisions of section 22(1 of the CGST Act. Who is the person liable to pay GST in this case? Obviously Zomato. अगर restaurant owner अपने आप को register कराने के लिए liable नहीं है तो Zomato pay करेगा। Would your answer be different if the electronic commerce operator Zomato does not have a physical presence in India? तो अगर ECO की इंडिया में फिजिकल प्रेजेंस नहीं है तो वो क्या करेगा? उसका रिप्रेजेंटेटिव पे करेगा। और अगर Zomato का रिप्रेजेंटेटिव भी नहीं है तो फिर Zomato का रिप्रेजेंटेटिव अपॉइंट करना पड़ेगा। Simple. As per section 9(5 of the CGST Act, अब देखना, अब देखना यहां पर ये जो सेक्शन 9(5 of the CGST Act है ना, वो पूरा का पूरा अब यहां पर लिखा हुआ है। Government may notify specific categories of services the tax on the intra-state supplies of which, Jin services के intra-state supplies पर shall be paid by the electronic commerce operator if such services are supplied to, through it. Supply of restaurant service other than services supplied by the restaurant, eating joints, etc. located at specified premises has been notified under section 9(5 of the CGST Act 2017. Specified premises means premises providing hotel accommod-, accommodation service having declared tariff of any unit of accommodation above 7,500 rupees per unit per day or equivalent. Thus, person liable to pay GST in this case is the electronic commerce operator Zomato. All the other provisions of GST law shall apply to such electronic commerce operator as if he is a supplier liable for paying tax in relation to the supply of such services. If Zomato does not have a physical presence in India, person liable to pay tax is the person representing the electronic commerce operator Zomato for any purpose in India. ठीक है, तो ये वाले क्वेश्चन को आप लोग इंपॉर्टेंट मार्क कर सकते हैं, राइट। चलिए आगे चलते हैं। इसके साथ हमारा सेक्शन 9 खत्म हो गया है। हमारा जो सेक्शन 9 है वो खत्म हो गया है। अब बहुत ही थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन बचा हुआ है जो आप लोग बस सुन के रख लो। बहुत ज्यादा इससे रिलेटेड ना एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं और ना ही आएंगे, क्योंकि बहुत ही, आ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इररेलेवेंट सी चीजें हैं। तो the thing is कि गुड्स को अलग-अलग कैटेगरीज में क्लासिफाई किया गया है। सिमिलरली सर्विसेज को अलग-अलग कैटेगरीज में क्लासिफाई किया गया है। सवाल उठता है क्यों?
ठीक है, इस क्लासिफिकेशन की जरूरत क्या थी? इस क्लासिफिकेशन की जरूरत यह थी, इस क्लासिफिकेशन की जरूरत यह थी कि जहां पर जो गुड्स नेसेसिटी गुड्स हैं, जो नेसेसरी गुड्स हैं, उन पर कम रेट से जीएसटी लगाया जाए और जो लग्जरी गुड्स हैं उन पर ज्यादा रेट से जीएसटी लगाया जाए। ठीक है, जैसे लग्जरी कार्स पर 28% जीएसटी लगता है, लेकिन क्या आप दवाई पर 28% जीएसटी लगा सकते हो? नहीं, तो दवाई पर कम से कम जीएसटी लगेगा और लग्जरी कार्स पर 28% जीएसटी लगेगा। ठीक है, तो ये वाली चीज है, इसलिए क्लासिफिकेशन की नीड आती है। अब हम लोग थोड़ा सा क्लासिफिकेशन के बारे में घुस रहे हैं कि क्लासिफिकेशन कैसे होता है, क्या होता है, किस तरह से किया जाता है। ठीक है, आइए। In order to de- determine the rate applicable on a particular supply of goods or services, one needs to first determine the classification of such goods or services. Classification of goods and services assumes significance since there are different rates prescribed for supply of different goods and services. अलग-अलग टाइप के गुड्स के लिए, अलग-अलग टाइप की सर्विसेज के लिए अलग-अलग रेट्स प्रिस्क्राइब किए गए हैं। Therefore, classification is crucial for determining the rate of tax applicable on a particular product or service. तो, तो कौन, कौन से प्रोडक्ट पर, कौन सी सर्विस पर कौन सा रेट ऑफ टैक्स लगेगा, उसके लिए क्लासिफिकेशन समझना जरूरी हो जाता है। अब हम गुड्स के क्लासिफिकेशन के बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, तो गुड्स का क्लासिफिकेशन किस तरह से किया गया है, तो कस्टम्स टैरिफ एक्ट 1975 है। सर हम तो जीएसटी पढ़ रहे हैं, हाँ, तो जीएसटी ने भी कस्टम्स टैरिफ एक्ट 1975 ने जो गुड्स के क्लासिफिकेशन का नॉमेनक्लेचर अपनाया है, जिसको हार्मोनाइज्ड सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर कहा जाता है, एचएसएन कहा जाता है। तो एक कस्टम्स टैरिफ एक्ट 1975 है जिसके बारे में आप लोग ca फाइनल में पढ़ोगे। वहां पर कुछ शेड्यूल है जहां पर गुड्स के क्लासिफिकेशन के लिए हार्मोनाइज्ड सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर को अपनाया गया है। जीएसटी ने जो अपना सिस्टम है वो वहीं से customs act, customs tariff act 1975 से उठाया हुआ है। क्लासिफिकेशन ऑफ गुड्स का मतलब क्या है? Identification of the chapter, heading, sub heading and tariff item in which a particular product will be classified. तो सबसे पहले चैप्टर, चैप्टर के अंदर हेडिंग, उसके अंदर सब हेडिंग और उसके अंदर टैरिफ आइटम, के अंदर टैरिफ आइटम। ठीक है, इस तरह से गुड्स का क्लासिफिकेशन किया जाता है। तो अगर आपको कोई भी गुड्स पता करना है कि ये वाला गुड्स, इस गुड्स पे रेट क्या है, तो आप देखो वो वाला जो गुड्स है वो कौन से चैप्टर में फॉल करेगा, फिर देखो वो वाला उस चैप्टर के अंदर कौन सी हेडिंग में फॉल करेगा, फिर देखो उस हेडिंग के अंदर कौन सी सब हेडिंग में फॉल करेगा, फिर देखो कौन सा टैरिफ आइटम है। तो वहां से आपको पता चल जाएगा कि रेट क्या है। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट क्योंकि स्टडी मटेरियल में दिया हुआ है इसलिए मैं आपको थोड़ा बहुत करवा दे रहा हूं। ठीक है, तो बस एक बार सुन लो, एक बार सुन लो बस। ठीक, Chapter, heading, sub heading and tariff item, chapter, heading, sub heading and tariff item as referred in the schedules of rates notification for GST. देख रहे हो, chapter, heading, sub heading and tariff item as referred in the schedules of rate notification for goods under GST are the chapter, heading, subheading and tariff item of the first schedule to the Customs Tariff Act 1975. तो जो GST में है वो वही है जो Customs Tariff Act में था। Indian Customs Tariff is based on harmonized system of nomenclature, HSN. ठीक, It is a multi-purpose international product nomenclature developed by the World Customs Organization for the purposes of classifying goods across the world in a systematic manner. तो ये एक ये World Custom Organization थी, World की Customs Organization थी, उसने ये वाला सिस्टम डेवलप किया था जिससे पूरी दुनिया इसी तरह से गुड्स का नॉमेनक्लेचर करे एक सिस्टमैटिक मैनर में। It comprises about 5,000 commodity groups. 5,000 commodity groups, each identified by a 6-digit code. Code can be extended, arranged in a legal and logical structure, and is supported by well-defined rules to achieve uniform classification. India has extended the HSN codes to 8 digits. India has extended the HSN codes to 8 digits. तो 6 digit का कोड था, ठीक है, और इंडिया ने क्या किया, उसको 8 डिजिट का बना दिया। Along the lines of HSN, the Indian Customs Tariff has a set of rules of interpretation of the first schedule and general explanatory note. ठीक है, फिर these rules and the general explanatory notes give clear direction as to how the nomenclature in the schedule is to be interpreted. तो ये जो explanatory notes है ये आपको साफ-साफ बताते हैं कि इनका interpretation किस तरह से करना है। These rules for interpretation include section and chapter notes and the general explanatory notes of the first schedule apply to the interpretation of the rates not-, uh, rates notification for the goods under GST also. ठीक है, तो जो कस्टम्स टैरिफ एक्ट क्या है वो GST में भी अप्लाई करता है। Consequently, under GST, goods are classified on the basis of HSN in accordance with the rules for the interpretation of customs tariff. ठीक है, वही बात है जो यहाँ पर तीन स्लाइड्स में बड़ा बड़ा सा लिखा हुआ है, वो मैंने आप लोगों को छोटा सा करके बता दिया था। कस्टम्स टैरिफ एक्ट 1975 है, उसके अंदर शेड्यूल है, शेड्यूल में पूरा नॉमेनक्लेचर डिजाइन है, HSN नॉमेनक्लेचर उसको बोला जाता है, जिसमें 8 डिजिट का नॉमेनक्लेचर होता है, chapter, heading, sub heading, sub heading, tariff item, ये चार चीजें हो जाती हैं। चैप्टर के दो, हेडिंग के, हेडिंग के दो, सब हेडिंग के दो और टैरिफ के दो, ठीक है, तो 8, इसलिए 8 डिजिट्स तक ये हार्मोनाइज्ड सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर आपका एक्सटेंड हो चुका है। जब आप लोग ca फाइनल में जाओगे तो आप लोग इसको और डिटेल में पढ़ोगे कस्टम्स के अंदर, अभी उतना जरूरी नहीं है, ठीक। Once classification for a product has been determined on this basis, applicable rate has to be determined as per the rate prescribed in the rate notification issued under GST.
ठीक है जी, आइए उसके बाद GST rates prescribed for various goods, ये भी ऐसी पढ़ के रख लो अभी और ज्यादा कुछ नहीं है। Broadly, 6 rates of CGST have been notified in 6 schedules of rate notification for goods, 0.125, 1.5, 2.5, 6, 9 and 14. ठीक है, तो ये सिर्फ सीजीएसटी के बारे में बात कर रहा है, ये सिर्फ सीजीएसटी के बारे में बात कर रहा है। 0.25 into point, point two five plus point two five is what? 0.5. ठीक है, point, oh, sorry, 1.5 plus 1.5, 1.5 CGST plus 1.5, ये पता नहीं 0.125 plus 0.125 क्या होता है भाई, 0.125, हाँ सही तो बोला मैंने, नहीं 0.25, सॉरी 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 मैंने 0.5 बोल दिया था। तो 0.125 CGST plus 0.125 SGST, तो this is 0.25 total GST. 1.5 CGST plus 1.5 SGST, तो 3% GST. 2.5 CGST, 2.5 SGST, 5%. 6% CGST, 6% SGST, 12%. 9% CGST, 9% SGST, 18%. 14% CGST, 14% SGST, तो total 28%. SGST, UTGST at the equal, uh, uh, at the equivalent rate is also leviable. फिर आगे, with regard to IGST, broadly 6 rates have been notified in 6 schedules of the rates notification, viz 0.25, 3, 5, 12, 18 and 28. वही इसका double. Certain specified goods have been exempted from tax. कुछ specified goods को tax से exempt कर दिया गया है। चलिए आइए classification of services देख लेते हैं फटाफट से। A new scheme of classification of services has been devised under GST. तो GST के अंदर services के classification के अंदर के लिए एक नई scheme devise की गई है। It is a modified version of the United Nations Central Product Classification. तो एक कोई United Nations Central Product Classification था, उसी को थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया है। Under this scheme, the services of various descriptions have been classified under various sections, headings and groups. Sections, headings and groups. Chapter 99 has been assigned for services, or the chapter has the following sections. ये अरे यार ये है तो section 5 construction of services, section 6 distributive trade services वगैरह वगैरह, section 7 financial, section 8, section 8 ये ऐसी कॉपी हो गया, जाने दो इसको, सेक्शन 9 है ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है तो इसको जाने दो, कंप्लीटली इग्नोर कर सकते हो। ठीक है, इसको आप लोग कंप्लीटली इग्नोर कर सकते हो। फिर each section is divided into various headings which is further divided into groups. Its further division is made from the tariff item service codes. Rate of tax is determined in accordance with the service code. बस ठीक है, हो गया। अलग-अलग सर्विसेज के लिए कौन-कौन से रेट्स प्रिस्क्राइब किए हुए हैं, वही सेम 0.75, अच्छा 0.125 की जगह 0.75 आ गया, 2.5, 3.75, 6, 9 और 14। तो सेम ये आपके SGST, UTGST के भी आएंगे, डबल कर लो, 0.75 का डबल 1.5, 2.5 का डबल 5, उसके बाद 3.75 का डबल 7.5, 6 का डबल 12, 9 का डबल 18, 14 का double 28। For certain services nil rate of tax has been notified. ठीक, ये हो गया। अब हम लोग क्विकली बात कर लेते हैं बहुत जल्दी, अब बहुत थोड़ी सी देख लें, मुश्किल से 5-10 मिनट के अंदर अंदर ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, मुश्किल से 5-10 के लिए, 5-10 मिनट के लिए।
मुश्किल से पांच दस मिनट के लिए, पांच दस मिनट के अंदर अंदर ये वाला चैप्टर खत्म हो जाएगा। Let's talk about levy and collection of IGST. ठीक है, तो अब देखो अभी तक हम लोग सीजीएसटी के बारे में बात कर रहे थे, सेक्शन 9 पढ़ रहे थे। ठीक है, और अगर आप लोगों को याद हो तो कल स्टार्ट करते हुए और आज की भी स्टार्टिंग में मैंने रिवाइज करवाते हुए आपको बताया था कि जो सीजीएसटी एक्ट का सेक्शन 9 है वही आईजीएसटी एक्ट का सेक्शन 5 है। ठीक है, तो जो कुछ हमने सीजीएसटी में पढ़ा एग्जैक्टली वही सब कुछ आईजीएसटी में आएगा, बस कुछ कुछ और एडिशंस हैं आईजीएसटी के, वो मैं बस आप लोगों को दिखा देता हूं क्विकली। तो देखो, Section 5 of the IGST Act 2017 talks about levy and collection of IGST. We have already seen that the section 9 of CGST Act and section 5 of the IGST Act, uh, IGST Act are exactly the same. The only difference is that CGST is levied on intra-state supplies and IGST is levied on interstate supplies. However, there are a few additional points regarding IGST. Import of services. एक पहला additional point ये हो गया, import of services. Any import of services is considered to be an interstate supply and IGST is levied on such import accordance with the customs law. <clears throat> In accordance with the customs law. ठीक है, तो import of service हो गया। Interstate क्या होता है? देश के अंदर एक स्टेट से दूसरी स्टेट, लेकिन अगर इंपोर्ट हुआ तो, तो वो तो अपने देश के अंदर से आ नहीं रहा है, तो इंपोर्ट ऑफ सर्विस को भी बोला गया नहीं, इंपोर्ट ऑफ सर्विस को भी हम, अ, इंट्रा, इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन मानेंगे और उस पर कस्टम्स ड्यूटी जो लगती है वो तो लगती ही है, और साथ में हम इसमें आईजीएसटी भी लगाएंगे। Reverse charge, all the supplies under notification 13 by 2017 for CGST are also applicable for IGST with the following two additions. So जो reverse charge में हम लोगों ने सेक्शन 9.3 और 9.4 में बात की थी, वही सेक्शन 5.3 और 5.4 में भी है, लेकिन उनके साथ दो कुछ एडिशनल सर्विसेज भी हैं जहां पर रिवर्स चार्ज के थ्रू देना पड़ेगा। आइए देखिए, Any service supplied by a person who is located in a non-taxable territory to person located in the taxable territory other than non-taxable online recipient. इसका मतलब क्या हो गया? <clears throat> कोई अगर non-taxable territory में है, मतलब इंडिया के बाहर है, बेसिकली इंडिया के बाहर है, ठीक है, और वो किसी भी टैक्सेबल टेरिटरी में, मतलब आप इंडिया में हो, आप इंडिया में हो, ठीक है, और आपको वो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, कोई भी सर्विस हो, other than non taxable online recipient, मतलब अगर आप बाहर से गेम्स ऑर्डर करते हो, अगर आप सपोज यूएसए से गेम्स ऑर्डर करते हो, तो क्या आपको, क्या रिवर्स चार्ज में यूएस वाले को, सॉरी, क्या आप, आपने पैसा दिया ना, आपने पैसा दिया, तो जो पैसा देता है वो रेसिपिएंट होता है। तो अगर आप गेम्स चार्ज करते हो या यूएस में कहीं से आप कोई कंसल्टेंसी सर्विसेज लेते हो, तो क्या आपको रिवर्स चार्ज में पैसा देना पड़ेगा? नहीं। Why not? Because you are a non taxable online recipient. आप ऑनलाइन सर्विसेज रिसीव कर रहे हो and you are non taxable, you are non taxable. तो अगर कोई नॉन टैक्सेबल टेरिटरी से इंडिया में सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है तो फिर इंडिया वाले बंदे को रिवर्स चार्ज में टैक्स पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर इंडिया में जो बंदा है वो नॉन टैक्सेबल बंदा है, नॉन टैक्सेबल, तो फिर उस पर रिवर्स चार्ज नहीं लगेगा। नेक्स्ट, इसी का मतलब बताया है, when a service is supplied by any person who is located in a non taxable territory to any taxable person in the taxable territory, taxable person in a taxable territory, the recipient of such services is, uh, is required to pay GST under reverse charge. तो यही चीज को मैंने थोड़ा सिंप्लीफाई करके यहाँ पे लिखा हुआ है। Please note that if the recipient is a non if the recipient is if the recipient is a non-taxable person, then he is not required to pay GST under reverse charge even if he is in the taxable territory. ठीक है, तो अगर आप इंडिया में हो, आप नॉन टैक्सेबल हो, आप स्टूडेंट हो, आप अगर सर्विसेज को इंपोर्ट करते हो तो फिर आपको रिवर्स चार्ज में जीएसटी पे नहीं करना पड़ेगा। और दूसरा क्या है, services supplied by a person located in a non-taxable territory by way of transportation of goods by a vessel from a place outside India up to the customs station or clearance in India. इसका बस सिंपल सा मतलब है, अगर आप गुड्स को इंपोर्ट करते हो इंडिया में तो, तो फिर आपको रिवर्स चार्ज में जीएसटी पे करना पड़ेगा। ठीक है, services supplied by a person, services supplied by a person, again import of services के बारे में बात हो रही है यहां पर। ठीक है, services supplied by a person located in a non taxable territory by way of transportation of goods by a vessel, by transportation of goods by a vessel. तो बाहर वाले बंदे ने हमें सर्विस प्रोवाइड की, क्या सर्विस प्रोवाइड की कि उसने हमें जहाज पर, पानी के जहाज पर गुड्स रख के इंडिया में भेज दिए। तो इंपोर्ट ऑफ गुड्स हो गया ना बेसिकली, इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो इंपोर्ट ऑफ गुड्स हो गया, और हमने उस बंदे को पैसा दिया तो हम कौन हो गए, हम पेयर हो गए। तो हम अगर पेयर हैं, मतलब हम जो पैसा दे रहे हैं तो हम रेसिपिएंट ऑफ सर्विस हुए, अगर हम रेसिपिएंट ऑफ सर्विस हुए तो हम रिवर्स चार्ज में जीएसटी पे करेंगे। This simply means that if goods are being transported by any person outside India to a person in India called the importer, then importer is liable to pay, uh, importer is liable for paying GST on this under reverse charge. इतनी सी बात हो गई है। ठीक है, अगर टेरिटोरियल वाटर्स में सप्लाई होती है तो फिर क्या होता है? टेरिटोरियल वाटर्स यानी इंडिया की बेसलाइन के 12 nautical miles inside the sea, India की बेस लाइन से 12 nautical miles inside the sea, वही तो टेरिटोरियल वाटर्स होते हैं। तो अगर टेरिटोरियल वाटर्स में सप्लाई होती है फिर क्या होता है? If the location of the supplier is in the territorial waters, अगर सप्लायर टेरिटोरियल वाटर्स में है, then the location shall be deemed to be the coastal state of the union territory where the nearest point of the appropriate baseline is located. तो उस टेरिटोरियल वाटर के इमीडिएटली पास जो भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी होगी, आपकी लोकेशन मान ली जाएगी कि आप उसी स्टेट या यूनियन टेरिटरी से सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो। ठीक है, तो अगर आप किसी भी टेरिटोरियल वाटर में हो और वहां से आप सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो तो मान लिया जाएगा कि आप उस स्टेट या यूनियन टेरिटरी से सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो जो स्टेट या यूनियन टेरिटरी उस टेरिटोरियल वाटर्स के सबसे नजदीक है। अरे फिर if the place of supply, but if the place of supply is territorial waters, आप सप्लायर नहीं है टेरिटोरियल वाटर्स में, हम जहां सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं वो सर, वो वो जो जगह है वो टेरिटोरियल वाटर्स है। तो जहां हम सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं वो टेरिटोरियल वाटर्स है। अगर हम टेरिटोरियल वाटर्स में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं तो जो रेसिपिएंट है वो टेरिटोरियल वाटर्स में, तो हम मान लेंगे कि रेसिपिएंट उस टेरिटोरियल वाटर के नजदीक, सबसे नजदीक जो भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी होगी, रेसिपिएंट उस स्टेट या यूनियन टेरिटरी में है। That's it. So if the place of supply is territorial waters, then the place of supply shall be deemed to be the coastal state or union territory where the nearest point of appropriate baseline is located. And with this, we have successfully completed the chapter Charge of GST. ठीक है जी, charge of GST यहां पर आकर हम लोगों का कंप्लीट हो जाता है। तो हमारे तीन चैप्टर्स कंप्लीट हो गए, इंट्रोडक्शन, सप्लाई एंड चार्ज। हम लोग कल से स्टार्ट करेंगे कॉम्पोजिशन लेवी, और कल और परसों दो दिन में कॉम्पोजिशन लेवी खत्म हो जाना चाहिए। दो दिन में कॉम्पोजिशन लेवी खत्म हो जाना चाहिए। टारगेट मेरा दो ही दिन का है, बाकी let's see. ठीक है, तो दो दिन में वैसे जितना भी मैं टारगेट लेकर चल रहा हूं उतना हो जा रहा है, क्योंकि सप्लाई का भी मैंने जो टारगेट लिया था उसमें हो गया। कॉम्पोजिशन ये charge of gst का मैंने दो दिन का टारगेट लिया था, हो गया। वो अनफॉर्चुनेट था कि मंडे और ट्यूसडे हमारी क्लासेस नहीं चल पाई। मंडे तो फिफ्थ सितंबर वो बड़े इवेंट की वजह से, unacademy वन की इवेंट की वजह से हमारी क्लासेस नहीं चल पाई, और ट्यूसडे को नेट में बहुत सारी प्रॉब्लम आ गई थी। बट वेंसडे और थर्सडे दो दिन के अंदर अंदर हम लोगों ने charge of gst कंप्लीट कर लिया। इसी तरह से कॉम्पोजिशन लेवी वाला जो चैप्टर है, आपके स्टडी मटेरियल में charge of gst और कॉम्पोजिशन लेवी एक ही चीज है। ठीक है, आप अगर अपना icai का स्टडी मटेरियल देखोगे तभी अभी मैं आपसे नहीं कह रहा हूं कि icai के स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस कर लो, क्योंकि अभी आपसे सारे क्वेश्चंस नहीं हो पाएंगे, राइट। जैसे सप्लाई ऑफ GST वाला जैसे ही चैप्टर खत्म हुआ था, immediately showed you the study material, और मैंने आपसे कहा था कि स्टडी मटेरियल के जितने भी बैक में क्वेश्चंस दिए वो सारे के सारे कर लो। ठीक है, लेकिन अभी मैं charge of gst के लिए नहीं कह रहा हूं। Why? Because charge of GST and composition, composition levy are one chapter in your study material. तो अगर आप अभी स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस को गो थ्रू करोगे भी तो कुछ कॉम्पोजिशन लेवी वाले क्वेश्चंस आ जाएंगे, वो आपकी समझ में नहीं आएंगे, वो आप कर नहीं पाओगे। तो अभी दो दिन का वेट करो, कल और परसों हम लोग कॉम्पोजिशन लेवी खत्म कर लेंगे। ठीक है, तो उसके बाद फिर आप स्टडी मटेरियल के चैप्टर नंबर थ्री के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे, राइट। मैं आप लोगों को क्विकली एक बार बता देता हूं कि आपको unacademy प्लस का Subscription कैसे लेना है। आप वेबसाइट पर आएंगे, स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर आप अपना गोल सेलेक्ट करेंगे ca, फिर आप यहाँ पर ca इंटरमीडिएट पर क्लिक करेंगे। ca इंटरमीडिएट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने वाला पेज खुल जाएगा। इस पेज पर आप गेट Subscription पर क्लिक करेंगे, आपके सामने तीन ऑप्शंस आएंगे, लाइट, प्लस और आइकॉनिक। और यहाँ पर आप जब सेलेक्ट प्लस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। आजकल बीस परसेंट का ऑफर फिर से चल चुका है, तो यहाँ पर जब आप मेरा कोड यूज करेंगे NISH10 और करेंगे अप्लाई, तो आप लोगों को ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा।
ठीक है, आपको 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा। सिमिलरली तो फिर ये ले लो, जिनके पास भी अभी तक Subscription नहीं है, Subscription लोगे, लोगे आप तो फिर आप डीटी वाला बैच भी अटेंड कर सकते हो unacademy प्लस में मंजिल में, और आप नोट्स वगैरह भी आप लोग वहां से ले सकते हो। ये आइकॉनिक के आफ्टर डिस्काउंट प्राइसेस है, ये लाइट के आफ्टर डिस्काउंट प्राइसेस है। I'll see you guys tomorrow at 10:15 a.m. All the Manzil batch students, 10:15 a.m. Capital gains continue करेंगे। Take care, अपना ध्यान रखिए। Good night.